नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम class 12 english के सेकंड चैप्टर का अध्ययन कर रहे हैं, जिसका नाम है lost spring और इसकी लेखिका हैं anees jung। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने यहाँ तक अध्ययन कर लिया था। अगर आपने पिछला वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो पिछले वीडियो लेक्चर का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाकर देख सकते हैं या फिर आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट का भी सहारा ले सकते हैं। इस वीडियो में आगे चलने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब यह वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है, यानी आज बहुत ही बारीकी से और बहुत ही आसान शब्दों में मैं आपको ये चैप्टर समझाने वाला हूँ और आज के बाद इस चैप्टर में कोई भी डाउट आपके लिए शेष नहीं बचेगा। आगे देखिए, यहाँ से हमारी कहानी शुरू होती है। लेखिका कहती हैं कि माय एक्विटेंस, मेरा परिचय, with the barefoot rag pickers. Barefoot मतलब नंगे पैर, रैग पिकर्स मतलब कूड़ा बीनने वाले। तो कूड़ा बीनने वाले यानी नंगे पैर कूड़ा बीनने वालों से मेरा परिचय लीड्स मी, मुझे ले गया टू सीमापुरी, सीमापुरी। नंगे पैर कूड़ा बीनने वाले लोगों से या बच्चों से, या फिर आप सीधा कह सकते हैं कि नंगे पैर कूड़ा बीनने वालों से माय एक्विटेंस, मेरा परिचय, लीड्स मी, मुझे ले गया टू सीमापुरी, सीमापुरी। अ प्लेस, यह एक स्थान है, ऑन द प्रीफेरी, जो सीमा पर स्थित है, ऑफ दिल्ली, दिल्ली की। ये दिल्ली की सीमा पर स्थित है, यानी ये प्लेस, ये स्थान दिल्ली की सीमा पर स्थित है। एट फिर भी माइल्स अवे, मीलों दूर है, फ्रॉम इट, दिल्ली से, मेटाफोरिकली, लाक्षणिक रूप से, यानी लक्षणों की बात करें तो दिल्ली की सीमा पर तो ये स्थित है, बट अगर लक्षणों की बात करें तो ये लाक्षणिक रूप से दिल्ली से मीलों दूर है। कहने का मतलब है दिल्ली बहुत ज़्यादा विकसित स्थान है, वहाँ पे बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें हैं, बहुत महंगी-महंगी गाड़ियाँ चलती हैं सड़कों पर, यानी दिल्ली बहुत ही ज़्यादा विकसित है, बट ये क्षेत्र विकसित नहीं है, इसलिए लाक्षणिक रूप से ये दिल्ली से मीलों दूर है। अब बात समझ में आई आपको? तो कहते हैं कि ये दिल्ली की सीमा पर स्थित है, ठीक है, a place on the periphery of Delhi, ये स्थान दिल्ली की सीमा पर स्थित है, eight miles away from it metaphorically, लेकिन लाक्षणिक रूप से ये इससे मीलों दूर है। हो गया यहाँ तक। दोज, जो लोग, हु लिव, यानी वो जो लोग लिव हेयर, यहाँ पर रहते हैं, आर स्क्वाटर्स, वो स्क्वाटर्स हैं, गैर कानूनी लोग हैं। जो लोग यहाँ पर रहते हैं वो गैर कानूनी निवासी हैं।
Who came from Bangladesh, जो बांग्लादेश से आए हैं बैक इन 1971, 1971 में। यहाँ पर रहने वाले सभी लोग गैर कानूनी निवासी हैं जो 1971 में बांग्लादेश से आए थे। क्लियर हो गया यहाँ तक। साहिब्स फैमिली, साहब का परिवार, इज अमोंग देम, उनमें से एक है। साहब का परिवार उनमें से एक है, अर्थात साहब का परिवार भी बांग्लादेश से आया था और वो लोग गैर कानूनी निवासी हैं, अर्थात वो लोग यहाँ पर गैर कानूनी रूप से रह रहे हैं, यानी उनकी कोई आइडेंटिटी नहीं है, उनकी कोई पहचान नहीं है और वो लोग दूसरे देश से हमारे यहाँ पर आकर रह रहे हैं। ठीक है। सीमापुरी, सीमापुरी वाज देन उस समय अ वाइल्डरनेस, बीहड़ था। बीहड़ मतलब एक ऐसा, ऐसा स्थान जहाँ पर ना खेती की जाती हो और ना ही लोग रहते हो, ठीक है, तो उसको बोलते हैं बीहड़। ठीक है, तो कहते हैं कि सीमापुरी वाज देन उस समय सीमापुरी अ वाइल्डरनेस बीहड़ था, यानी जब ये लोग 1971 में सीमापुरी आए थे तो उस समय यह स्थान बीहड़ था। इट इज स्टिल, ये अभी भी बीहड़ ही है, but it is no longer empty, लेकिन ये जो है ना इट इज़ नो लॉन्गर अब नहीं है, एम्प्टी खाली, लेकिन अब ये खाली नहीं है, यानी बीहड़ तो ये अभी भी है, यानी यहाँ पर खेती वगैरह नहीं होती, बट ये खाली नहीं है। खाली का मतलब कि यहाँ पर अब लोग रहने लगे हैं। ठीक है। In structure of mud, mud मतलब स्ट्रक्चर, मड का स्ट्रक्चर मतलब कच्चे मकानों से। ठीक है, तो ये मकान कच्चे हैं, यहाँ पर जो मकान बने हैं वो कच्चे मकान हैं। विथ रूफ्स, जिनकी छतें, रूफ मतलब छत, तो जिनकी छत टिन एंड तिरपाल, तिरपलिन, यानी जिनकी छत तिरपाल और टिन की है। टिन और तिरपाल, यानी तिरपाल आप लोगों ने देखा होगा गाँवों में एक पन्नी चढ़ा दी जाती है छतों के ऊपर, ठीक है, तो उसको बोलते हैं तिरपाल। ठीक है, तो कहते हैं कि इन स्ट्रक्चर ऑफ मड, इन मिट्टी के मकानों में, यानी इन कच्चे मकानों में जिनकी छतें टिन और तिरपाल की हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक, पहले साइलेंट करेंगे, ठीक है, फिर मैं आपको समझाता हूँ ये क्या कह रहा है। लिव रहते हैं टेन थाउजेंड रैग पिकर्स, दस हज़ार कूड़ा बीनने वाले। पहले इतना समझ लीजिए कि इन स्ट्रक्चर ऑफ मड, इन कच्चे घरों में जिनकी छतें टिन और तिरपाल की हैं, दस हज़ार कूड़ा बीनने वाले रहते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब मैंने यहाँ से यहाँ तक छोड़ा है, तो ध्यान से समझिए। डिवाइड, डिवॉइड मतलब होता है रहित, ठीक है, डिवाइड मतलब क्या होता है, रहित, ठीक है। सीवेज, सीवेज मतलब होता है नाली। ड्रेनेज, ड्रेनेज मतलब होता है जल निकास, और मतलब अथवा रनिंग वाटर मतलब बहता हुआ पानी। तो यहाँ पर जल निकास और बहते हुए पानी के लिए सीवेज डिवॉइड है, यानी नालियाँ नहीं हैं, नालियाँ रहित है ये स्थान। ठीक है, तो अब क्लियर हो गया कि पूरा जोड़ दें अगर तो यह यहाँ पर ऐसे कह रहे हैं कि इन स्ट्रक्चर ऑफ मड, मिट्टी के इन कच्चे मकानों में जिनकी छतें टीन और तिरपाल की हैं, दस हज़ार कूड़ा बीनने वाले रहते हैं और यहाँ पर बहते हुए पानी और जल निकास के लिए नालियाँ नहीं हैं। क्लियर हो गया यहाँ तक। डिवॉइड मतलब रहित, ठीक है, किसी चीज़ का ना होना। सीवेज मतलब नाली, ड्रेनेज मतलब जल निकास, और मतलब अथवा, रनिंग वाटर मतलब बहता हुआ पानी। पूरा जोड़ के बता दिया। दे हैव लिव्ड हेयर, वो लोग यहाँ पर रहते हैं, फॉर मोर देन थर्टी ईयर्स, तीस सालों से भी ज़्यादा समय से। मोर मतलब ज़्यादा, देन मोर देन मतलब ज़्यादा, थर्टी ईयर्स मतलब तीस साल, तीस साल से भी ज़्यादा समय से दे लिव्ड हेयर, वो लोग यहाँ पर रहते हैं। विदाउट एन आइडेंटिटी, आइडेंटिटी इनकी कोई पहचान नहीं है। भाई जैसे आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड है, इनके पास नहीं है। विदाउट एन आइडेंटिटी, आइडेंटिटी इनके पास पहचान नहीं है। विदाउट परमिट, इन्हें यहाँ रहने की अनुमति भी नहीं है। ठीक है, तो कहते हैं कि इनके पास पहचान नहीं है और ये इनको अनुमति नहीं मिली है, यानी यहाँ रहने की अनुमति भी इनके पास नहीं है। बट विथ राशन कार्ड्स, लेकिन इनके पास राशन कार्ड है। ठीक है, पहली बात ध्यान से समझिए, कहते हैं इनके पास कोई पहचान नहीं है और यहाँ पर रहने की इनके पास अनुमति भी नहीं है। ठीक है, यानी ये लोग जबरन रह रहे हैं। लेकिन आगे कहते हैं कि बट विथ राशन कार्ड, लेकिन इनके पास राशन कार्ड है। That get their names on voter list, that जिससे गेट देयर नेम इनका नाम आता है ऑन वोटर लिस्ट, मतदाता सूची में, जिससे इनका नाम मतदाता सूची में आता है। एंड इनेबल देम, और ये इनेबल करता है, इनको योग्य बनाता है टू बाई ग्रेन, अनाज खरीदने के, यानी जिससे ये अनाज खरीद सकते हैं। अब मैं पूरा जोड़ूं कि विदाउट एन आइडेंटिटी, इनके पास पहचान नहीं है। विदाउट परमिट्स, इनके पास यहाँ रहने की अनुमति भी नहीं है। बट विथ राशन कार्ड्स, लेकिन इनके पास राशन कार्ड है। That get their names on voter list, जिससे इनका नाम मतदाता सूची में आता है। And enable them to buy grain, और इससे ये अनाज खरीद सकते हैं। फूड इज़ मोर इम्पॉर्टेंट, भोजन कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है फॉर सर्वाइवल, जीवित रहने के लिए। जीवित रहने के लिए भोजन कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है देन एन आइडेंटिटी, पहचान की अपेक्षा। ठीक है, तो पहचान की अपेक्षा जीवित रहने के लिए भोजन कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
If at the end of the day, यदि दिन के अंत में, we can feed our families, हम अपने परिवार को भोजन करा सकते हैं, यदि दिन के अंत में हम अपने परिवार को भोजन करा सकें, एंड गो टू बेड, और आराम करने जा सकें या सोने जा सकें, विदाउट एन एचिंग स्टोमच, बिना पेट दर्द के। भाई भूख लगेगी तो पेट दर्द करेगा, लेकिन अगर आप शाम को खाना खा लेंगे तो आपका पेट दर्द नहीं करेगा। तो ये कहते हैं कि if at the end of the day, यदि दिन के अंत में यानी शाम को, we can feed our families, हम अपने परिवार को भोजन करा सकें, एंड गो टू बेड, और आराम करने जा सकें या सोने जा सकें, विदाउट एन एचिंग स्टोमच, बिना पेट दर्द के, तो we would rather live here, तो हम यहाँ रहना ज़्यादा पसंद करेंगे, देन इन द फील्ड्स, उन खेतों की अपेक्षा, that give us no grain, जो हमें अनाज नहीं देते। तो उन खेतों की अपेक्षा जो हमें अनाज नहीं देते, we would rather live here, हम यहाँ रहना ज़्यादा पसंद करेंगे। या फिर ऐसे कह सकते हैं कि we would, we would rather live here, हम यहाँ रहना ज़्यादा पसंद करेंगे, देन इन द फील्ड्स, उन खेतों की अपेक्षा जो हमें अनाज नहीं देते। से कहता है, यहाँ पे आगे ध्यान से समझिएगा, यहाँ तक क्लियर हो गया ना, अब यहाँ से समझिए कि से अ ग्रुप ऑफ वुमेन, एक महिलाओं का ग्रुप, एक महिलाओं का समूह से कहता है, एक महिलाओं का समूह ऐसा कहता है, इन टैटर्ड साड़ीज, जिन्होंने फटी साड़ियाँ पहन रखी थी, ठीक है। तो एक महिलाओं का ग्रुप या एक महिलाओं का समूह जिन्होंने फटी हुई साड़ियाँ पहन रखी थी कहता है, व्हेन आई आस्क, जब मैं पूछती हूँ, देम उनसे, जब मैं उनसे पूछती हूँ, ठीक है, कि वाई दे लेफ्ट, कि उन्होंने क्यों लेफ्ट कर दिया, उन्होंने क्यों छोड़ दिया, देयर ब्यूटीफुल लैंड, अपनी सुंदर धरती को, ऑफ ग्रीन फील्ड्स, हरे खेतों की, एंड रिवर्स, और नदियों की, कि उन्होंने अपनी सुंदर धरती को हरे खेतों की और नदियों की, यानी हरे खेतों और नदियों की अपनी सुंदर धरती को वाई दे लेफ्ट, उन्होंने क्यों छोड़ दिया। आई आस्क देम, जब मैं उनसे पूछती हूँ, तो एक फटी हुई साड़ियाँ पहनी हुई महिलाओं का ग्रुप कहता है कि वहाँ रहने की अपेक्षा हम यहाँ रहना ज़्यादा पसंद करेंगे क्योंकि वहाँ के खेत अनाज नहीं देते। क्लियर हो गया, ये मैंने पढ़ा दिया था इसलिए मैंने अपनी तरफ से जोड़ के आपको बता दिया। वेनेवर वेयर एवर, यानी जहाँ कहीं भी दे फाइंड फूड, उन्हें भोजन मिल जाता है, जहाँ कहीं भी उन्हें भोजन मिल जाता है, दे पिच देयर टेंट्स, वो अपना टेंट वहीं पर गाड़ देते हैं। That become their transit home, और बिकम ये बन जाता है ट्रांजिट मतलब अस्थाई, होम्स मतलब घर, और ये उनका अस्थाई घर बन जाता है। भाई जैसे हम आप, जब मान लीजिए मैं इलाहाबाद में रहता हूँ तो इलाहाबाद मेरा एक अस्थाई निवास है, ठीक है, लेकिन ये लोग अगर इनको इलाहाबाद में भोजन मिला तो वहाँ पे अपना तंबू लगा देंगे, प्रतापगढ़ में मिला तो प्रतापगढ़ में तंबू लगा देंगे, कानपुर पहुँच गए तो वहाँ पे भी तंबू लगा देंगे, यानी जहाँ भोजन मिल गया वहीं तंबू गाड़ दिया, दस पंद्रह दिन महीने रहे और फिर भोजन की तलाश में निकल पड़े, ठीक है।
Children grow up in them, बच्चे इनमें बड़े होते हैं, यानी बच्चे इन्हीं टेंट में बड़े होते हैं। बिकमिंग पार्टनर्स, और पार्टनर बनते हैं, साझेदार बनते हैं इन सर्वाइवल, जीविका कमाने में, ठीक है, यानी अपने जीविका कमाने में, यानी कूड़ा बीनने में वो लोग भी क्या बनते हैं, पार्टनर्स बनते हैं, साझेदार बनते हैं। क्लियर है यहाँ तक कि children grow up in them, बच्चे इनमें बड़े होते हैं, यानी इन्हीं टेंट्स में बच्चे बड़े होते हैं। बिकमिंग पार्टनर्स इन सर्वाइवल, और वो लोग भी सर्वाइवल में, जीविका अर्जित करने में पार्टनर बनते हैं, साझेदार बनते हैं। एंड सर्वाइवल, और जीवित रहना इन सीमापुरी, सीमापुरी में, सीमापुरी में जीविका कमाने का अर्थ, मीन्स मतलब अर्थ, तो सर्वाइवल मतलब यहाँ पे जीविका कमाने से है, ठीक है। तो शी एंड सर्वाइवल और जीवी, जीविका कमाना इन सीमापुरी, सीमापुरी में, और सीमापुरी में जीविका कमाने का मीन्स अर्थ है रैग पिकिंस की आपको कूड़ा बीनना पड़ेगा, ठीक है। और सीमापुरी में जीविका कमाने का अर्थ है कि आपको कूड़ा बीनना पड़ेगा। दो द ईयर्स, सालों बीतने के बाद या सालों की अवधि में, यानी ये लोग तीस साल से भी ज़्यादा समय से रह रहे हैं ना वहाँ पे, तो वही कहते हैं कि दो द ईयर्स, कई सालों की अवधि में या कई साल बीतने के पश्चात, आप सीधा सीधा कहेंगे कि कई सालों की अवधि में इट हैज़ एक्वायर्ड, इसने रूप ले लिया है, यानी यह प्राप्त कर लिया है द प्रोपोर्शन, रूप को ऑफ अ फाइन आर्ट, एक ललित कला के, यानी कई सालों की अवधि में it has acquired the proportions of a fine art, इसने ललित कला का रूप ले लिया है। अब ये बात आपको नहीं समझ में आई। देखिए, ललित कला की परिभाषा होती है कि सौंदर्य या लालित्य के आश्रय से व्यक्त होने वाली कलाएं ललित कला कहलाती हैं, ठीक है। तो बच्चे जब कूड़ा बीनते हैं ना, तो उन्हें बहुत ज़्यादा उत्सुकता होती है कि भाई आज हो सकता है किसी का फटा हुआ जूता मिल जाए, या हो सकता है किसी की यूज करी हुई टी शर्ट मिल जाए पहनने को। भाई बिना चप्पल के, बिना जूते के वो टहल रहा है, तो बहुत आश्चर्य से ढूंढता है वहाँ पे, उसका लालित्य होता है, उसका लालच होता है कि आज कूड़े में कुछ अच्छा मिलेगा। तो इस चीज़ को यहाँ पे लेखक कहना चाहते हैं कि कई सालों की अवधि में, यानी उनको आदत हो गई है कि उनको कूड़े से ही अपनी ज़रूरत की चीज़ें निकालनी है, ठीक है। ये मैंने दूसरे पेज पर था, यहाँ पे मैंने लिख दिया है ये चीज़, यहाँ पे मैंने लिख दिया है, ठीक है, क्योंकि ये दूसरे पेज पर था, मैं नहीं चाहता कि आप कंफ्यूज हों। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि बच्चे बहुत आश्चर्य से, बहुत लालित्य से, बहुत लालच से उस कूड़े में ढूंढते हैं कि उनको कोई ज़रूरत की चीज़ मिल जाए, और बड़े लोग भी अपने लालच से ही ढूंढते हैं कि शायद कुछ खाने को मिल जाए। ये चीज़ आज आगे और अच्छी तरह से एक्सप्लेन की गई है, बट मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ ताकि आपको क्लियर रहे, ठीक है। तो थ्रू द ईयर्स, वर्षों की अवधि में it has acquired a profession of a fine art, इसने ललित कला का रूप ले लिया है।
ये फाइन आर्ट तक हो गया था। देखिए आगे, garbage to them is gold, ये मैंने लिख दिया था ना नीचे पेन से। गार्बेज टू देम, गार्बेज यानी कूड़ा, टू देम उनके लिए, इज गोल्ड सोना है, धन है, संपत्ति है, कुछ भी कह सकते हैं। तो कूड़ा उनके लिए धन है, ठीक है। It is their daily bread, it is their या उनका डेली ब्रीड रोज की रो, रोटी है, ये उनकी रोज की रोटी है, ठीक है। यहाँ तक हो गया कि it is their daily bread, ये उनकी रोज की रोटी है। और रूफ एक छत है ओवर देयर हेड्स उनके सिर के ऊपर, और उनके सर के ऊपर एक छत है। आगे आगे ये कहते हैं कि उनके सर के ऊपर एक छत है। Even if it is leaking proof, even भले ही, इफ़ इट इज़ ये एक है, लीकिंग मतलब लीक करने वाली, भले ही ये टपकती हुई रूफ है, छत है, भले ही ये एक टपकती हुई छत है, भाई टेंट है और कच्चे मकान है, कहीं ना कहीं से पानी गिरता ही रहता है, ठीक है, टपकता रहता है। तो वही कहते हैं कि उनके सरों पर छत है, भले ही ये छत टपकती है, बट फॉर अ चाइल्ड, लेकिन एक बच्चे के लिए इट इज़ इवन मोर, ये छत से कहीं ज़्यादा है, ठीक है। तो भाई बहुत ज़्यादा गरीबी में ये बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। कितने लोग हैं वो सड़कों पर सोते हैं, तो आप सब जानते हैं स्थिति। मैं ट्वेल्थ के छात्र हैं तो कोई बहुत बढ़ा चढ़ा के नहीं बोलेंगे। चलिए यहाँ तक हो गया, आगे देखेंगे। बहुत ज़्यादा इजी चैप्टर है इसलिए मैं इसमें बार बार रिवीजन नहीं करा रहा। कि आई समटाइम्स, मुझे समटाइम्स कभी कभी फाइंड अ रुपी, एक रुपया मिल जाता है, even a ten rupee note, और कभी कभी दस रुपये का नोट मिल जाता है। कहता है कि कभी कभी मुझे एक रुपया मिल जाता है और कभी कभी मुझे दस रुपये का नोट मिल जाता है। साहेब सेज, साहेब कहता है, हिज आइज लाइटिंग अप, और ऐसा कहते हुए हिज आइज, हिज आइज उसकी आंखें लाइटिंग अप चमक उठती हैं। यानी साहब कहता है कि इस कूड़े में कभी कभी मुझे एक रुपया मिल जाता है और कभी कभी मुझे दस रुपये का नोट मिल जाता है। साहेब सेज, साहेब कहता है, हिज आइज लाइटिंग अप, और ऐसा कहते हुए उसकी आंखें चमक उठती हैं। When you can find a silver coin in a heap of garbage. अब ये बात थोड़ा आप अपने ऊपर लागू कीजिए कि अगर ऐसा हो जाए कि आपको किसी कूड़े के ढेर में एक रुपया या एक चांदी का सिक्का मिल जाए तो आप खुद भी उसमें ढूंढने लगेंगे कि हो सकता है कहीं दो और सिक्के मिल जाएं या तीन मिल जाएं, चार मिल जाएं ना, ऐसा होता है क्योंकि अभी भी आप बच्चे ही हैं, भले ही आप ट्वेल्थ में पहुंच गए हैं। तो कहते हैं कि when you can find a silver coin, when जब यू कैन फाइंड आपको मिल जाता है सिल्वर कॉइन एक चांदी सिक्का सिक्का, जब आपको एक चांदी का सिक्का मिल जाता है in a heap of garbage, कूड़े के हीप में, कूड़े के ढेर में, तो जब आपको कूड़े के ढेर में एक चांदी का सिक्का मिल जाता है, you don't stop scrounging, you don't stop आप बंद नहीं करते, स्क्राउचिंग ढूंढना, तो आप ढूंढना बंद नहीं करते। फॉर देयर इज़ होप, क्योंकि आपको ये आशा होती है ऑफ फाइंडिंग मोर कि आपको और सिक्के मिल जाएंगे, यानी इस आशा में कि आपको और सिक्के मिल जाएंगे, यू डोंट स्टॉप स्क्राउचिंग, आप ढूंढना बंद नहीं करते। क्लियर हो गया यहाँ तक कि it seems that for children, it seems ऐसा लगता है, दैट फॉर चिल्ड्रंस की बच्चों के लिए गार्बेज कूड़ा हैज़ अ मीनिंग डिफरेंट, यानी कूड़े का एक अलग ही मतलब है, from what it means to their parents, उनके माता-पिता की अपेक्षा। लेखिका कहती हैं कि इट सीम्स ऐसा लगता है, दैट फॉर चिल्ड्रंस की बच्चों के लिए garbage has a meaning different, garbage का एक अलग अर्थ है, कूड़े का एक अलग अर्थ है, from what it means to their parents, उनके माता-पिता की अपेक्षा। फॉर क्योंकि द चिल्ड्रन बच्चों के लिए, इट इज़ रैप्ड ये लिपटा हुआ है, इन वंडर आश्चर्य में, बच्चों के लिए ये आश्चर्य में लिपटी हुई चीज़ है, ठीक है। यानी बच्चे ढूंढते हैं कि शायद उनको किसी का यूज किया हुआ जूता मिल जाए, कोई यूज की हुई शर्ट मिल जाए, कोई फटी पुरानी कमीज मिल जाए, ये सारी चीज़ बच्चे ढूंढते हैं कूड़े में, ठीक है। फॉर द एल्डर्स, लेकिन बड़ों के लिए it is a means survival, ये जीविका या जीवित रहने का, सर्वाइवल करने का, जिंदा रहने का मीन्स अर्थ है, यानी ये जिंदा रहने का साधन है, ठीक है। फॉर द चिल्ड्रन बच्चों के लिए it is wrapped in wonder, ये आश्चर्य में लिपटी हुई चीज़ है, बच्चों के लिए ये आश्चर्य में लिपटी हुई चीज़ है। यहाँ पे लेखिका कहने चाहती हैं कि बच्चे उसमें ढूंढते हैं कि शायद किसी का जूता मिल जाए, किसी अमीर ज़्यादा ने फेंक दी हो कोई टी शर्ट, वो मिल जाए तो पहन लेंगे, ये सारी चीज़। लेकिन फॉर द एल्डर्स बड़ों के लिए it is a means survival, ये जिंदा रहने का साधन होता है, यानी कूड़े का ढेर, ठीक है। आगे देखेंगे, आगे है कि वन विंटर मॉर्निंग, एक सर्दी की सुबह, आई सी साहेब, मैंने साहेब को देखा, standing by the fence, fence देखिए बाड़ भी कहते हैं, बाउंड्री भी कहते हैं, बाड़ भी कहते हैं, फेंस्ड। फेंस मतलब जैसे घर ये है तो घर के चारों ओर आप बाउंड्री करा देते हैं कि कोई जानवर ना आ जाए, कोई सांप बिच्छू ना घुस में जाए घर में, ये चीज़ बाउंड्री कराया जाता है ना, तो वो चीज़ होती है फेंस्ड। फेंस मतलब बाउंड्री, बाड़, ठीक है। तो वन इन विंटर मॉर्निंग, एक सर्दी की सुबह, आई सी साहेब, मैंने साहेब को देखा, standing by the fence gate, बाड़ के गेट पर खड़े हुए। स्टैंड मतलब खड़े होना, फेंस मतलब वही चार दीवारी, बाड़, बाउंड्री, जो कहना चाहें कह सकते हैं, गेट मतलब दरवाज़ा। तो बाड़ के दरवाजे पर खड़े देखा साहेब को, आई मैंने। तो एक सर्दी की सुबह मैंने साहेब को बाड़ के दरवाजे पर खड़े देखा। ऑफ द नेबरहुड, पड़ोस के, club. पड़ोस के क्लब के पास, बाड़ के दरवाजे के पास मैंने साहब को खड़े देखा। वाचिंग वो देख रहा था टू यंग मैन, दो नौजवानों को, ड्रेस्ड इन वाइट, जिन्होंने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे। वो दो नौजवानों को देख रहा था जिन्होंने सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे, प्लेइंग टेनिस और टेनिस खेल रहे थे। ठीक है। आई लाइक द गेम, मुझे ये खेल पसंद है। ही हम्स, वो गुनगुनाता है, वो गुनगुना कर कहता है कि आई लाइक द हम्स, मुझे ये खेल पसंद है। कंटेंट और संतुष्ट होता है टू वॉच इट, इसे देखकर, और इसे देखकर संतुष्ट होता है। कंटेंट मतलब संतुष्ट होना। जैसे क्रिकेट देखकर बहुत सारे लोग संतुष्ट होते हैं कि चलिए आज इंडिया जीत गई, तो ये चीज़, ठीक है। तो कंटेंट टू वॉच इट, इसे देखकर वो संतुष्ट होता है। स्टैंडिंग बिहाइंड द फेंस, चार दीवारी के या बाड़ के या बाउंड्री के, स्टैंडिंग बिहाइंड पीछे खड़ा होकर, यानी ये लोग अंदर खेल रहे हैं तो बच्चा यहाँ पे खड़ा है, ठीक है, बाड़ के अंदर नहीं गया वो, बाड़ के पीछे खड़ा है, यानी बाड़ के बाहर ही खड़े होकर वॉच इट, इसे देखकर कंटेंट वो संतुष्ट होता है। बिहाइंड द फेंस यानी बाड़ के पीछे, यानी बाड़ के बाहर ही खड़े होकर इसे देखकर वो संतुष्ट होता है। आई गो इनसाइड, मैं अंदर जा सकता हूँ। When no one is around, जब कोई आसपास नहीं होता, यानी जब कोई आसपास नहीं होता तो मैं अंदर चला जाता हूँ। ही एडमिट्स, और उसने ये भी स्वीकार किया, द गेट कीपर की ये जो गेट कीपर है, द्वारपाल है, lets me use the swings, swings मतलब झूला, तो यूज करने का मतलब है कि झूलने देना, ठीक है। तो द गेट कीपर की जो द्वारपाल है, let me use the swing, वो मुझे झूले पर झूलने देता है। आगे लेखिका कहती हैं कि साहेब टू, साहेब ने भी इज वियरिंग पहन रखे थे टेनिस शूज़, टेनिस शूज़ यानी टेनिस खेलने वाले जूते। तो साहब ने भी टेनिस खेलने वाले जूते पहन रखे थे। डैट लुक स्ट्रेंज, जो अजीब लग रहे थे या विचित्र लग रहे थे। ओवर हिज डिसकलर्ड शर्ट, उसकी डिसकलर्ड रंग उड़ी शर्ट के ऊपर, एंड शॉर्ट्स और निकर के ऊपर, शॉर्ट मतलब चड्ढा, ठीक है, तो नेकर, ठीक है, तो जो हाफ पैंट होती है उसको बोलते हैं। तो साहेब ने भी टेनिस खेलने वाले जूते पहन रखे थे, दैट लुक स्ट्रेंज, जो कि अजीब लग रहे थे, ओवर हिज डिसकलर्ड शर्ट, उसकी रंग उड़ी शर्ट के ऊपर और नेकर के ऊपर, उसकी रंग उड़ी शर्ट और नेकर के ऊपर वो अजीब लग रहे थे। Someone gave them to me, someone किसी ने, गेव देम इन्हें दिया है, टू मी मुझे, किसी ने इन्हें मुझे दिया है, यानी उसने बताया कि इसे मुझे किसी ने दिया है। ही सेज, उसने बताया या वो कहता है, in the manner of an explanation, explanation मतलब स्पष्टीकरण का भाव, तो स्पष्टीकरण के भाव में ही सेज वो कहता है, या स्पष्टीकरण के ढंग से वो कहता है, द फैक्ट, ठीक है, अब आगे कहते हैं ये चीज़ यहाँ पे हो गया कि वो वहाँ स्पष्टीकरण के ढंग से कहता है कि किसी ने उसे ये जूते दिए हैं। अब आगे कहते हैं कि द फैक्ट, ये तथ्य या ये बात, दैट दे आर डिस्कार्डेड, कि ये त्यागे हुए शूज़ हैं, त्यागे हुए जूते हैं, ऑफ सम रिच बॉय, किसी अमीर बच्चे के। यह तथ्य कि ये जूते किसी अमीर बच्चे के त्यागे हुए जूते हैं, who perhaps refuse to wear them, who जिसने परहैप्स शायद रिफ्यूज्ड इनकार कर दिया, टू वियर देम इन्हें पहनने से। देखिए छोटा छोटा कर लेते हैं क्योंकि चैप्टर से लड़ना नहीं है और मैं नहीं चाहता कि आप इसमें थोड़ा भी कंफ्यूज हो। देखिए पहले इतना समझिए कि the fact that they are discarded shoes of some rich boy, the fact ये तथ्य, दैट की दे आर डिस्कार्डेड ये त्यागे हुए शूज़ हैं, त्यागे हुए जूते हैं, ऑफ सम रिच बॉय किसी अमीर बच्चे के। छोटा कर लिया, इतना आ गया। इसके आगे हु परहैप्स जिसने रिफ्यूज़, जिसने शायद रिफ्यूज कर दिया, इनकार कर दिया, टू वियर देम इन्हें पहनने से, जिसने शायद इन्हें पहनने से इनकार कर दिया, यहाँ तक हो गया। बिकॉज क्योंकि, ऑफ अ होल क्योंकि एक छेद है, इन वन ऑफ देम इनमें से एक में, यानी क्योंकि इनमें से एक जूते में छेद है, तो पूरा जोड़ दें तो यह तथ्य कि ये किसी अमीर बच्चे के त्यागे हुए जूते हैं जिसने शायद इन्हें पहनने से इनकार कर दिया क्योंकि इनमें से एक जूते में छेद है, डज नॉट बॉदर हिम उसे परेशान नहीं करता। भाई बिना चप्पल के टहलने से अच्छा है कि छेद वाला जूता ही पहन लिया जाए। तो डज नॉट बॉदर, बॉदर मतलब परेशान करना, हिम मतलब उसे, तो डज नॉट बॉदर हिम उसे परेशान नहीं करता, यानी इस बात से उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। फॉर वन किसी ऐसे इंसान के लिए, हु हैज़ वॉक्ड बेयरफुट जो नंगे पैर वॉक करता हो, टहलता हो या चलता हो, एक ऐसे व्यक्ति के लिए या एक ऐसे इंसान के लिए जो नंगे पैर टहलता हो, even shoes with a hole छेद वाले जूते भी, इज़ अ ड्रीम एक सपने की तरह है, कम ट्रू जो सच हो जाए, यानी एक सपने के सच होने जैसा है। एक ऐसे व्यक्ति के लिए जो नंगे पैर टहलता हो, छेद वाले जूते भी एक सपने के सच होने जैसा है। बट द गेम लेकिन जो खेल, ही इज़ वाचिंग वो देख रहा है, लेकिन जो खेल वो देख रहा है, सो इंटेंटली इतने ध्यान से, इतने ध्यान से जो खेल वो देख रहा है, is out of his reach वो उसकी पहुंच से बाहर है, यानी वो टेनिस कभी नहीं खेल सकता। ठीक है, आगे कहते हैं कि दिस मॉर्निंग, आज सुबह, Saheb is on his way, Saheb on his way to milk booth, Saheb milk booth यानी साहेब दूध की दुकान पर जा रहा था। दिस मॉर्निंग आज सुबह, Saheb is on his way यानी रास्ते पर चलना, यानी रास्ते पर जा रहा था, टू द मिल्क बूथ यानी दूध की दुकान पर जा रहा था। आज सुबह साहेब दूध की दुकान पर जा रहा था। इन हिज हैंड उसके हाथ में, इज़ अ स्टील कनिस्टर एक स्टील का कनस्तर है। उसके हाथ में एक स्टील का कनस्तर है। कहता है कि आई नाउ अब मैं work in a tea stall एक चाय की दुकान पर वर्क करता हूँ, काम करता हूँ। डाउन द रोड सड़क के उस पार, सड़क के उस पार या सड़क के आगे मैं अब एक चाय की दुकान पर काम करता हूँ। ही सेज उसने कहा, पॉइंटिंग इशारा करते हुए, इन द डिस्टेंस दूर, दूर इशारा करते हुए ही सेज उसने कहा। I am paid eight hundred rupees मुझे आठ सौ रुपये मिलते हैं, एंड ऑल माई मील्स और सभी वक्त का भोजन मिलता है, यानी जितनी बार वो खाता है उसे उतनी बार भोजन मिलता है और आठ सौ रुपये उसे मिलते हैं। Does he like the job, क्या उसे नौकरी पसंद है? Does he like the job, क्या उसे नौकरी पसंद है? आई आस्क, मैंने पूछा। हिज फेस उसका चेहरा, आई सी मैंने देखा, मैंने उसका चेहरा देखा। Has lost the carefree look, carefree मतलब निश्चिंत, ठीक है, तो निश्चिंत होने वाला लुक जो था, या फिर आप इसे कह सकते हैं बेफिक्री या आज़ादी, स्वतंत्रता, ठीक है। तो केयर फ्री मतलब वो आज़ाद पंछी था, लेकिन अब दुकान पे काम करता है तो उसके चेहरे से जो आज़ादी का भाव था ना, तो कहती हैं कि हिज फेस उसका चेहरा, आई सी मैंने देखा, has lost the carefree look. Carefree मतलब बेफिक्री मैं बोलूँगा, मैंने कई मतलब बता दिए हैं, आप किसी भी तरह से बोल सकते हैं। तो हिज फेस उसका चेहरा, आई सी मैंने देखा, तो मैंने उसका चेहरा देखा, has lost the carefree look उसके चेहरे से बेफिक्री का भाव खो गया था। लॉस्ट मतलब खो जाना। तो मैंने उसका चेहरा देखा तो उसके चेहरे से बेफिक्री, निश्चिंतता या फिर आज़ादी का भाव खो गया था। द स्टील कनिस्टर, जो स्टील का कनिस्टर था, सीम्स हैवियर कहीं ज़्यादा भारी था, देन द प्लास्टिक बैग उस प्लास्टिक थैले की अपेक्षा, ही वुड कैरी जो उसे ले, जो वो ले जाता था, सो लाइटली बड़े आराम से, ओवर हिज शोल्डर्स अपने कंधों पर। बड़ा है छोटा करते हैं। द स्टील कनिस्टर, ये स्टील का कनिस्टर, सीम्स हैवियर कहीं ज़्यादा भारी था, देन द प्लास्टिक बैग उस प्लास्टिक के थैले की अपेक्षा, छोटा कर दिया। तो यहाँ पे कहते हैं कि ये स्टील का कनस्तर उस प्लास्टिक के थैले की अपेक्षा कहीं ज़्यादा भारी था।
आगे, ही वुड कैरी, जो वो ले जाता था, जो थैला वो ले जाता था, सो लाइटली बड़े आराम से, ओवर his shoulders अपने कंधों पर, ठीक है, जो थैला वो बड़े आराम से अपने कंधों पर ले जाता था। The bag was his, bag यानी थैला, प्लास्टिक का थैला, वाज his उसका अपना था। द कनिस्टर, लेकिन ये जो कनिस्टर है, बिलोंग्स टू द मैन, उस व्यक्ति का है, हु ओन्स, जो मालिक है, द टी शॉप, चाय की दुकान का। लेकिन ये कनिस्टर उस व्यक्ति का है जो चाय की दुकान का मालिक है। Saheb is no longer his own master, Saheb is no longer अब his own master अपना स्वयं का मालिक नहीं रहा। साहेब अब अपना स्वयं का मालिक नहीं रहा, यानी अब वो दूसरे की नौकरी करता है। I want to drive a car, I want मैं चाहता हूँ, टू ड्राइव चलाना, अ कार एक कार, मैं एक कार चलाना चाहता हूँ। ये आपकी दूसरी कहानी है जो इसी अध्याय में दी गई है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। कहते हैं कि मुकेश, मुकेश इंसिस्ट जोर देता है on being his own master, his मतलब अपना, ओन मतलब स्वयं का, मास्टर मतलब मालिक। तो मुकेश इंसिस्ट, मुकेश जोर देता है on being his own master, अपना खुद का मालिक बनने पर। या फिर आप इसे ऐसे कह सकते हैं कि मुकेश अपना खुद का मालिक बनना चाहता है, ठीक है। I will be a motor mechanic, मैं एक मोटर मैकेनिक बनूंगा। ही अनाउंसेस, वो घोषणा करता है। डू यू नो, क्या तुम जानते हो, एनीथिंग कुछ भी, अबाउट कार्स गाड़ियों के बारे में। क्या तुम गाड़ियों के बारे में या फिर कार के बारे में कुछ जानते हो? आई आस्क, मैंने पूछा, यानी लेखिका उससे पूछती हैं कि क्या तुम कार के बारे, बारे में कुछ जानते हो। I will learn to drive a car, I will learn मैं सीख लूँगा, टू ड्राइव अ कार एक कार चलाना, मैं एक कार चलाना सीख लूँगा। ही आंसर्स, वो उत्तर देता है। Looking straight into my eyes, सीधा, लुकिंग स्ट्रेट सीधा, लुक देखते हुए, इनटू माई माई आइस मेरी आंखों में, सीधा मेरी आंखों में देखकर वो उत्तर देता है कि I will learn to drive a car, मैं एक कार चलाना सीख लूँगा। हिज ड्रीम, उसका सपना, लूम्स प्रतीत होता है, लाइक अ मैरेज, एक मैरिज की भांति, एक मारीचिका की भांति। मैरिज मतलब मारीचिका, मारीचिका मतलब एक तरह का भ्रम कह सकते हैं। जैसे जो लोग रेगिस्तान में घूमने जाते हैं उनको कभी-कभी ऐसा एहसास होता है कि सामने कुछ दूरी पर पानी है, लेकिन वास्तव में वहाँ पर पानी नहीं होता। यानी वो अपने भ्रम में खो जाते हैं, अपने भ्रम को सच मान लेते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ वो कहती हैं कि जैसे वो लोग अपने भ्रम को सच मान लेते हैं, उसी तरह से इसका सपना भी लगता है कि एक भ्रम है जिसको इसने सच मान लिया है, यानी मारीचिका की भांति इसका सपना मुझे लग रहा है, यानी सच नहीं होगा इसका सपना, ठीक है, ये चीज़ वो कह रही है, ठीक है। तो उसका his dream looms like a mirage, उसका सपना एक मारीचिका की भांति प्रतीत होता है। अमिस्ट मतलब मध्य में, द डस्ट मतलब धूल के, ऑफ स्ट्रीट धूल से भरी गलियों के बीच में। अब इसको छोटा कर लिया यहाँ पे, तो अमिस्ट मतलब मध्य यानी बीच, डस्ट मतलब धूल, स्ट्रीट मतलब गलियाँ, तो धूल भरी गलियों के बीच। That fill his town Firozabad, Firozabad उसके कस्बे फिरोजाबाद की धूल से भरी गलियों के बीच। क्लियर है यहाँ तक? कॉमा लगा है इसलिए मैंने नहीं लगाया। तो his town Firozabad, उसके टाउन फिरोजाबाद यानी उसके कस्बे फिरोजाबाद की, फिल मतलब भरी हुई, भरना, फिल मतलब ये होता है ना फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है, तो फिल मतलब भरना। तो डस्ट ऑफ स्ट्रीट्स यानी धूल से भरी गलियों, सॉरी उसके कस्बे फिरोजाबाद की धूल से भरी गलियों के बीच his dream उसका सपना लूम्स लाइक अ मैरिज एक मारीचिका की भांति प्रतीत होता है। फेमस जो प्रसिद्ध है फॉर his it's bangles अपनी चूड़ियों के लिए। अब फिरोजाबाद अपनी चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, तो एक बार मैं इसको और अच्छी तरह से जोड़ता हूँ कि his town Firozabad उसका कस्बा Firozabad famous for its bangle जो अपनी चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, कि धूल से भरी गलियों के मध्य में उसका सपना एक मारीचिका की भांति प्रतीत होता है। मैं केवल इतना चाहता हूं कि आपके कुछ भी डाउट्स ना बाकी रहें, ठीक है, आसानी से समझिए। आगे कहते हैं कि every every other family in Firozabad, every other family हर दूसरा परिवार इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद में, फिरोजाबाद में हर दूसरा परिवार इज इंगेज्ड व्यस्त है इन मेकिंग बैंगल्स चूड़ियाँ बनाने में। फिरोजाबाद का हर दूसरा परिवार चूड़ियाँ बनाने में व्यस्त है। इट इज़ द सेंटर, कहते हैं इट इज़ द सेंटर, ये सेंटर है, ये केंद्र है ऑफ इंडियाज भारत की ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री का। छोटा कर लीजिए यहाँ पे ताकि छोटा रहे तो समझने में आसानी होगी। कहते हैं कि इट इज़ द सेंटर, ये केंद्र है ऑफ इंडियाज भारत की ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री का। ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री मतलब कांच की बनी हुई वस्तुएं जो उद्योग बनाता है। पहले इतना मतलब समझिए, ग्लास ब्लोइंग का मतलब है कांच की बनी हुई वस्तुएं, इंडस्ट्री मतलब उद्योग। तो यहाँ पे सीधा सीधा मतलब है कि इट इज़ द सेंटर, ये केंद्र है ऑफ इंडियाज भारत की ग्लास ब्लोइंग कांच की आकृति देने वाले इंडस्ट्री उद्योग का। तो ये भारत की कांच की आकृति देने वाले उद्योग का केंद्र है। यहाँ तक क्लियर हो गया, छोटा हो गया तो अच्छा आसान हो गया समझने में, ठीक है, कि यह भारत की कांच की आकृति देने वाले उद्योग का केंद्र है। यहाँ पे स्पेशली कांच की आकृति से मतलब है चूड़ियों से।
वेयर जहाँ फैमिलीज परिवार हैव स्पेंट जनरेशन पीढ़ियाँ बिता देते हैं, जनरेशन मतलब पीढ़ी, तो वेयर जहाँ फैमिलीज हैव स्पेंट जनरेशन अपनी पीढ़ियाँ परिवार बिता देते हैं, वर्किंग अराउंड फर्ने फर्नेसेस भट्टियों के आसपास काम करते हुए। तो कहते हैं कि वेयर जहाँ फैमिलीज परिवार हैव स्पेंट जनरेशन पीढ़ियाँ बिता देते हैं, वर्किंग अराउंड फर्नेसेस भट्टियों के पास काम करते हुए, ठीक है। वेल्डिंग ग्लास, ग्लास यानी कांच को वेल्डिंग करते हुए, तोड़ते हुए, मेकिंग बैंगल्स चूड़ियाँ बनाते हुए, ठीक है। फॉर ऑल द वुमेन सभी महिलाओं के लिए, इन द लैंड देश की, इट सीम्स यानी देश की सभी महिलाओं के लिए चूड़ियाँ बनाते हुए, ठीक है। तो एक बार पूरा जोड़ दें इसको, कैसे कहा जाएगा कि it is the centre of India's glass blowing industry, it is the centre ये केंद्र है ऑफ इंडियाज भारत की ग्लास ब्लोइंग कांच की आकृति देने वाले उद्योग का, तो ये भारत की कांच की आकृति देने वाले उद्योग का केंद्र है। Where families have spend generation, छोटा कर लेंगे यहाँ पे कि जहाँ पर परिवार अपनी पीढ़ियाँ बिता देते हैं, वर्किंग अराउंड फर्नेसेस भट्टियों के पास काम करते हुए, वेल्डिंग ग्लास कांच को तोड़ते हुए, मेकिंग बैंगल्स चूड़ियाँ बनाते हुए, for all the women in the land it seems देश की सभी महिलाओं के लिए। छोटा हो गया, आसान हो गया। आगे चलेंगे। मुकेश फैमिली, मुकेश का परिवार भी इज अमोंग देम इन्हीं लोगों में से एक है, अर्थात मुकेश का परिवार भी चूड़ियाँ ही बनाता है। नन ऑफ देम उनमें से कोई भी नोन नहीं जानता दैट कि इट इज़ इलीगल ये अपराध है, ये गैर कानूनी है, कुछ भी कह सकते हैं कि उनमें से कोई भी नहीं जानता कि ये अपराध है फॉर चिल्ड्रन की बच्चे लाइक हिम उसके जैसे, कि उसके जैसे या उसकी उम्र के बच्चे टू वर्क काम करें इन द ग्लास फर्नेसेस कांच की भट्टी पर। छोटा कर लेंगे यहाँ पे, यहाँ तक समझिए पहले कि Mukesh family is among them, Mukesh का परिवार भी इन्हीं लोगों में से एक है, इतना हो गया। आगे कहते हैं कि none of them known that it is illegal, उनमें से कोई भी ये नहीं जानता कि ये अपराध है कि for children like him to work, कि उसकी उम्र के या उसकी तरह के बच्चे कांच की भट्टियों पर काम करें विथ हाई टेम्परेचर्स इतने उच्च तापमान पर, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब आगे इन डिगनी सेल्स, डिगनी यहाँ पे जो डिगनी का मतलब है वो है गंदी और सेल का मतलब है कोठरी से। गंदी कोठरियों में विदाउट एयर जहाँ पर ना तो हवा है एंड लाइट और ना ही प्रकाश है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आगे छोटा छोटा करके समझिएगा, इसमें लड़िएगा मत इससे, ठीक है, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। कि दैट द लॉ, और यदि लॉ यानी कानून इफ़ इनफोर्स्ड यानी ज़बरदस्ती लागू कर दिया जाए, यानी अगर कानून लागू लागू कर दिया जाए The that the law if enforced, और यदि कानून लागू कर दिया जाए तो कुड गेट हिम, तो यह निकाल देगा उसे, and all those twenty thousand children, और उन सभी बीस हज़ार बच्चों को, out of the hot furnace, इस गर्म भट्टी से बाहर। और यदि फिर से कि that the law if enforced, इतने का मतलब है कि अगर कानून लागू कर दिया जाए तो could get him all those twenty thousand children, तो उसे और उन सभी बीस हज़ार बच्चों को आउट बाहर निकाल दिया जाएगा ऑफ द हॉट फर्नेसेस, गर्म भट्टी से, यानी उन्हें गर्म भट्टी पर काम नहीं करने दिया जाएगा। भाई आपने सुना होगा ना, बाल परिश्रम जो है वो अपराध है, यानी बच्चे पहले पढ़ेंगे फिर वो काम करेंगे। तो वही चीज़ है यहाँ पे कि अगर कानून लागू कर दिया जाए तो उसे और उन सभी बीस हज़ार बच्चों को गर्म भट्टी से बाहर निकाल दिया जाएगा। वेयर जहाँ दे स्लॉग, वो परिश्रम करते हैं, देयर डे लाइट, अपने डे लाइट आवर्स, दिन के घंटों में। डे लाइट मतलब दिन, आवर्स मतलब घंटे, स्लॉग मतलब कठिन परिश्रम करना। तो वेयर जहाँ दे स्लॉग, वो कठिन परिश्रम करते हैं, देयर डे लाइट आवर्स, अपने दिन के घंटों में, जहाँ पर वो अपने दिन के घंटों में कठिन परिश्रम करते हैं। यहाँ तक भी हो गया, फिर यहाँ पे भी छोटा कर लेते हैं। अब आगे चलेंगे। ऑफ्टन लूजिंग, और कई बार लूज खो देते हैं, द ब्राइटनेस प्रकाश, ज्योति जो कहना चाहें कह सकते हैं, ऑफ देयर आइज अपने आँखों की, और कई बार तो अपनी आँखों का प्रकाश भी खो देते हैं, यानी अंधे हो जाते हैं। यहाँ तक भी हो गया। अब आगे चलेंगे। जितना पढ़ा रहा हूँ एक बार वीडियो को पॉज करके आप लोग यहाँ से यहाँ तक पढ़ लीजिए, फिर आगे चलिए, क्योंकि थोड़ा सा भी कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए, क्योंकि बार-बार पढ़ने से कोई लाभ होता नहीं है। एक बार पढ़ने के बाद चैप्टर हमेशा के लिए क्लियर हो जाए तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। ठीक है, बहुत ज़्यादा ईजी है, बस समझने की बात है। ठीक है, मुकेश आई, मुकेश आई बीम, यानी Mukesh eye beam as he volunteer to take me home. देखिए मुकेश यहाँ पे अपोस्ट्रॉफी एस लगा है, थोड़ा सा पेन चल गई है। तो मुकेशास आई बीम, मुकेश की आंखें बीम चमक उठती हैं, मुकेश की आंखें चमक उठती हैं एज ही वॉलंटियर, जब वो मुझे आग्रह करता है या मुझसे अनुग्रह करता है, टू टेक मी होम, उसके घर चलने का, यानी जब मुकेश मुझे अपने घर ले जाने की पेशकश करता है तो मुकेश आइस बीम, उसकी आंखें चमक उठती हैं। तो as he volunteer to take me home, यानी जब वह मुझे अपने घर ले जाने की पेशकश करता है तो मुकेश की आंखें बीम करती हैं, चमक उठती हैं। विच ही प्राउडली, विच जो यानी उसका घर, ही प्राउडली वो गर्व से सेज कहता है, वो गर्व से कहता है कि विच उसका घर, यहाँ पे विच का मतलब है उसका घर, ठीक है।
जो he proudly says is being rebuilt. Rebuilt मतलब फिर से बनाया जाना। तो विच जो कि ही प्राउडली सेज वो गर्व से कहता है कि is being rebuilt फिर से बनाया जा रहा है, जो कि वो गर्व से कहता है कि उसका घर फिर से बनाया जा रहा है। We walk down striking lanes choked with garbage. ध्यान से समझिएगा अब यहाँ पे देखिए, यहाँ तक हो गया है, समझिए, ठीक है, मैं नहीं चाहता आप पीछे जाएं, अब इसके आगे, ठीक है। देखिए कहते हैं कि वी वॉक, हम गुजरते हैं डाउन स्ट्राइकिंग लेंस, ऐसी गलियों से या बदबूदार गलियों से, चोक्ड जो अटी पड़ी हैं विथ गार्बेज कूड़े से। तो हम कूड़े से अटी पड़ी बदबूदार गलियों से गुजरते हैं, ठीक है। स्ट्राइकिंग लेंस मतलब बदबूदार गलियों से, चोक्ड जो भरी पड़ी हैं विथ गार्बेज मतलब कूड़े से। तो हम कूड़े से अटी पड़ी या भरी पड़ी बदबूदार गलियों से गुजरते हैं। पास्ट होम्स और घरों के पास से गुजरते हैं, that remains hovels with crumbling walls. देखिए हॉवेल्स विथ क्रम्बलिंग वॉल्स का मतलब है जिनकी दीवारें जर्जर हैं या जिनकी दीवारें टूटी हुई हैं, ठीक है। तो द पास्ट होम्स ऐसे घरों के सामने से गुजरते हैं that remains hovels with crumbling walls, जिनकी दीवारें टूटी हुई हैं। वॉबली डोर्स और जो दरवाजे हैं वो वोबली हैं, डगमगा रहे हैं और डगमगाते हुए दरवाजे हैं। नो विंडोज़ और उन घरों में खिड़कियां भी नहीं हैं। यहाँ पे पहले छोटा करेंगे, एक बार फिर से देखिए यहाँ से, we walk down striking lanes choked with garbage. इतने का मतलब है कि हम कूड़े से भरी पड़ी बदबूदार गलियों से गुजरते हैं, ठीक है। पास्ट होम्स और हम ऐसे घरों के सामने से गुजरते हैं that remains hovels with crumbling walls, यानी कुछ ऐसे गंदे घरों के सामने से गुजरते हैं जिनकी दीवारें टूटी हुई हैं। वोबली डोर्स, उनके दरवाजे कैसे हैं, वोबली हैं यानी कि डगमगा रहे हैं, और नो विंडोज़ और उनके घरों में खिड़कियां नहीं हैं। इतना हो गया। अब आगे ध्यान से समझिए। क्राउडेड विथ फैमिलीज, इसमें परिवार रहता है। क्राउडेड मतलब भरा हुआ है यानी परिवार रहता है। तो फैमिलीज, फैमिली मतलब परिवार। तो क्राउडेड विथ फैमिली का मतलब है कि इसमें परिवार रहता है, यानी इन घरों में परिवार रहते हैं। ऑफ ह्यूमंस, इंसानों के, एंड एनिमल्स, उस तरफ एनिमल लिखा है तो एंड एनिमल्स मतलब जानवरों के। तो इनमें इंसानों और जानवरों के परिवार रहते हैं, यानी इन घरों में इंसानों और जानवरों के परिवार रहते हैं। एंड के बाद वहाँ पे एनिमल्स उस तरफ है, तो चलिए यहाँ पे एनिमल्स समझ लीजिए, यहाँ पे लिखा है तो मैंने जोड़ के बता दिया कि क्राउडेड विथ फैमिलीज, इसमें परिवार रहते हैं, ऑफ ह्यूमंस एंड एनिमल्स, इंसानों और जानवरों के, ठीक है। यहाँ तक आगे कोएग्जाइटिंग मतलब एक साथ, यानी एक ही घर में इंसान और जानवर दोनों रहते हैं। In a primal age, primal age मतलब होता है आदिम काल की तरह। पहले लोग गुफाओं में रहते थे तो वो अपनी गुफा में भेड़ बकरी जानवर कुत्ते सबको भर लेते थे और अपनी गुफा का, गुफा के मुहाने पर एक पत्थर रख देते थे बड़ा सा, यानी सब लोग उसी गुफा में पड़े रहते थे, यानी जानवर भी पड़े हैं इंसान भी पड़े हैं। तो उसी तरह से ये कह रही हैं कि आदिम काल की ही तरह, आदि युग की तरह ही, जैसे आदि मानव रहता था कि अपनी गुफा में वो अपनी सारे जानवरों को भी अपने साथ भर लेता था और अपने परिवारों को भी भर लेता था, तो उसी तरह से ये लोग भी रह रहे हैं, ठीक है। तो कोएग्जिस्टिंग इन अ प्राइमल एज मतलब होता है, स्टेज मतलब आदिम युग की तरह। तो ठीक है, मैं पूरा जोड़ के इसको, इसे इस तरह से कह सकते हैं कि इस, इन घरों में, यानी ये जो घर बने हुए हैं जिनकी दीवारें टूटी हुई हैं, खिड़कियां नहीं हैं और दरवाजे डगमगा रहे हैं और ये बहुत गंदे हैं, तो इन घरों में जानवरों और इंसानों के परिवार एक साथ मिलकर आदिम युग की तरह रहते हैं, ठीक है। ही स्टॉप्स, वो रुक गया। कौन रुक गया? यानी जो लड़का था उसका नाम क्या था? मुकेश। तो मुकेश रुक गया एट द डोर, एक दरवाजे पर, ऑफ वन सच हाउस, ऐसे ही किसी घर के। तो ऐसे ही किसी घर के दरवाजे पर मुकेश रुक गया, यानी जिस दरवाजे पर रुका वो भी टूटा फूटा ही था। Bangs a wobbly iron door, a wobbly iron door, wobbly डगमगाते या कमजोर आयरन लोहे के डोर दरवाजे पर, विथ his foot अपने पैर से, बैंग उसने लात मारी। तो उसने अपने पैर से लोहे के एक डगमगाते दरवाजे पर लात मारी। And pushed it open, pushed मतलब धक्का देना, लात मारेगा तो धक्का ही लगेगा ना, तो पुश्ड इट ओपन और इसे खोल दिया। We enter a half built shack, we enter हम प्रवेश करते हैं, अ हाफ बिल्ट एक अध बनी सैक झोपड़ी में, हम एक अध बनी झोपड़ी में प्रवेश करते हैं। In one part of it, इसके एक भाग में, यानी थैच्ड विथ डेड ग्रास, यानी जो थैच्ड है इसकी जो छप्पर है, विथ डेड ग्रास वो घास फूस की है। डेड मतलब मरी हुई, सूखी, ग्रास मतलब घास, तो इसकी छप्पर सूखी घास की है, यानी जिस घर में हम लोगों ने प्रवेश किया इसकी छप्पर सूखी घास की है। In one part of it, और इसके एक भाग में, is a firewood stove, एक लकड़ी का चूल्हा है, एक मिट्टी का चूल्हा है, ओवर विच जिस पर सिट्स अ लार्ज वेसल, एक बड़ा वेसल, एक बड़ा बर्तन रखा हुआ है, ऑफ सिजलिंग स्पाइनस लीव्स, और स्पाइनस लीव्स पालक की पत्तियां सिजल कर रही हैं, उबल रही हैं, जिसमें पालक की पत्तियां उबल रही हैं। नहीं समझ में आया ना, तो यहाँ पे फिर से कि we enter a half built shack, हम एक अध बनी झोपड़ी में प्रवेश करते हैं, यहाँ तक हो गया।
In one part of it, इसके एक भाग में। अब ये पहले सोचिए कि ये वाला पहले पढ़ना है आपको कि हम एक अधबनी झोपड़ी में प्रवेश करते हैं जिसकी छप्पर सूखी घास की बनी हुई है। In one part of it, और इसके एक भाग में is a firewood stove, एक चूल्हा है, एक मिट्टी का चूल्हा है, एक लकड़ी का चूल्हा है, जैसा कहना चाहे कह सकते हैं कि एक मिट्टी का चूल्हा है। ओवर विच, जिस पर सिट्स अ लार्ज वेसल, एक बड़ा बर्तन रखा हुआ है। ऑफ सिजलिंग स्पाइनेच लीव्स, और उसमें पालक की पत्तियां उबल रही हैं। आगे कहते हैं कि ऑन द ग्राउंड, और ज़मीन पर, in a large aluminium platters, ज़मीन पर एक बड़ी एल्यूमिनियम की प्लेट रखी हुई है। आर मोर चॉप्ड वेजिटेबल्स, और उसमें चॉप्ड कटी हुई वेजिटेबल्स सब्जियां हैं, जिसमें कटी हुई सब्जियां हैं। ज़मीन पर एक एल्यूमिनियम की प्लेट रखी है जिसमें कटी हुई सब्जियां हैं। अ फ्रेल यंग वुमेन, एक दुबली या पतली या कमज़ोर यंग वुमेन नौजवान महिला, is cooking the evening meal, शाम का भोजन बना रही है, फॉर होल फैमिली, पूरे परिवार के लिए। तो एक कमज़ोर महिला, फ्रेल यंग वुमेन, एक कमज़ोर यंग महिला कुकिंग बना रही है इवनिंग मील, शाम का भोजन, फॉर द होल फैमिली, पूरे परिवार के लिए। एक कमज़ोर महिला या युवती भी कह सकते हैं, तो एक कमज़ोर युवती पूरे परिवार के लिए शाम का भोजन बना रही है। Through eyes filled with smoke, smoke smoke मतलब धुआं, तो through eyes filled with smoke, धुएं से भरी हुई आंखों से सी स्माइल्स, वो मुस्कुराती है, यानी धुआं भरी आंखों से वो मुस्कुराती है। खाना बना रही है तो उसकी आंखों में धुआं चला जाता है, तो कहती हैं कि धुआं भरी आंखों से वो मुस्कुराती है। She is the wife of Mukesh elder brother, she is the wife, वो पत्नी है, ऑफ मुकेश, मुकेश के एल्डर ब्रदर बड़े भाई की, वह मुकेश के बड़े भाई की पत्नी है। Not much older in years, और नॉट मच ओल्डर, वो ज़्यादा बड़ी नहीं है, इन ईयर्स मुकेश से, यानी मुकेश से वो ज़्यादा बड़ी नहीं है। यहाँ पे कहना चाहते हैं कि वो मुकेश से ज़्यादा बड़ी नहीं है, यानी उसका विवाह बहुत ही कम आयु में कर दिया गया है। तो not much older in years यानी वो ज़्यादा बड़ी नहीं है, ऐसे भी कह सकते हैं, या फिर आप सीधा सीधा कह सकते हैं कि वह मुकेश से ज़्यादा बड़ी नहीं है। She has begun to command respect, लेकिन उसे रिस्पेक्ट मिलना मिलने लगा है, सम्मान मिलने लगा है एज बहू, बहू के रूप में, लेकिन उसे बहू के रूप में सम्मान मिलने लगा है। भाई बहुत कम उम्र में भी शादियां होती थी पहले, आज के समय में तो नहीं होती, बट कहीं कहीं ऐसे हो जाती हैं। तो पहले बहुत कम उम्र में ही शादियां कर दी जाती थी। तो वही कहते हैं कि वो तो बहुत छोटी है, लेकिन घर की बहू होने के कारण उसको सम्मान मिलने लगा है।
The daughter in law of the house, वो घर की डॉटर इन लॉ है, बहू है, वो घर की बहू है, ऑलरेडी इन चार्ज, और उस पर जिम्मेदारी है ऑफ थ्री मेन, तीन पुरुषों की, और उस पर तीन पुरुषों की जिम्मेदारी है। हर हस्बैंड, उसका पति, Mukesh, Mukesh and their father, और इनके पिता। तो मुकेश, उसका पति और इन दोनों के पिता यानी तीन पुरुषों की उस पर जिम्मेदारी है। When the older man enters, when जब द ओल्डर मैन वृद्ध व्यक्ति यानी मुकेश के पिताजी इंटर्स प्रवेश करते हैं, तो जब वृद्ध व्यक्ति प्रवेश करता है तो सी जेंटली विड्रॉस, तो जेंटली आराम से या धीरे से विड्रॉस सरक जाती है बिहाइंड द ब्रोकन वॉल, टूटी हुई दीवार के पीछे। तो जब वृद्ध व्यक्ति प्रवेश करता है तो वो साधारणतः या आराम से टूटी हुई दीवार के पीछे सरक जाती है। ब्रिंग्स हर वेल, और अपना घूंघट क्लोजर ले आती है टू हर फेस, अपने चेहरे पर, और अपने घूंघट को अपने चेहरे पर ले आती है। बहुत ज़्यादा इजी वर्ड्स हैं, ऐसा कोई भी वर्ड नहीं है जिसकी आपको हिंदी ना आती हो, इसलिए मैं रिवीजन नहीं करा रहा बार बार, ठीक है। जहाँ पे कंफ्यूजन हो रही है मैं वहाँ पे रिवीजन कराऊंगा, बाकी जहाँ आसान है वहाँ पे आपको रिवीजन करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार पढ़ने के बाद आपको आ जाएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं। कहते हैं कि एज कस्टम डिमांड्स, जैसे कि प्रथा है, कस्टम है, रीति है, जैसा कि रीति रिवाज है या फिर जैसी कि प्रथा है, डॉटर इन लॉ बहू को मस्ट वेल घूंघट में रहना चा-, रखना चाहिए देयर फेस उनके चेहरे को, बहू को अपने चेहरे को घूंघट में रखना चाहिए बिफोर मेल एल्डर्स पुरुष बुजुर्गों के सामने। तो ऐसी प्रथा है कि बहू को पुरुष बुजुर्गों के सामने अपने चेहरे को घूंघट में रखना चाहिए। In this case the elder is an improvised bangle maker. In this case यहाँ पर द एल्डर वो बूढ़ा व्यक्ति इज एन इम्प्रोवाइज्ड एक बहुत ही ज़्यादा निर्धन बैंगल मेकर चूड़ी बनाने वाला है। यहाँ पर यानी मुकेश का जो पिता है ना, वो बहुत ही ज़्यादा निर्धन है और वो चूड़ी बनाने का काम करता है। तो वही लेखिका कहती हैं कि इन दिस केस यहाँ पर the elder is an improvised bangle maker, जो वृद्ध व्यक्ति है वो बहुत ही ज़्यादा गरीब चूड़ी ब-, चूड़ी बनाने वाला है। Despite long year of hard labour, despite long years कई सालों तक हार्ड लेबर कठिन परिश्रम करने के बावजूद, कई सालों तक कठिन परिश्रम करने के बावजूद, यहाँ तक क्लियर है कि इतने का मतलब है कि कई सालों तक कठिन परिश्रम करने के बावजूद, यहाँ पे छोटा कर लीजिए नहीं तो कंफ्यूज होंगे। फर्स्ट एज ए टेलर, पहले तो उसने एक टेलर के रूप में काम किया, एक दर्जी के रूप में काम किया।
Then अ बैंगल मेकर, और फिर उसने एक बैंगल मेकर, चूड़ी बनाने वाले के रूप में काम किया। यानी कई सालों तक कठिन परिश्रम करने के बावजूद पहले तो एक टेलर के रूप में, एक दर्जी के रूप में, फिर एक चूड़ी निर्माता के रूप में। He has failed to renovate a house, he has failed, वो असफल रहा, टू रिनोवेट अ हाउस, घर की मरम्मत कराने में या नवीनीकरण कराने में, ठीक है। रेनोवेट मतलब नवी-, नवीनीकरण भी कह सकते हैं, मरम्मत भी कह सकते हैं, ठीक है। तो वो घर की मरम्मत या घर की, घर का नवीनीकरण कराने में फेल हो गया, असफल रहा। सेंड his two sons, और अपने दो बेटों को स्कूल भेजने में भी वो असफल रहा, ठीक है। तो ना तो वो अपने घर का नवीनीकरण करा सका और ना ही वो अपने दोनों बच्चों को स्कूल भेज सका, यानी दोनों कामों में वो असफल रहा। ऑल ही हैज़ मैनेज्ड, वो जो कुछ भी कर सका, टू डू, यानी वो जो कुछ भी कर सका, इज टीच देम, वो ये था कि टीच देम, उसने उन्हें सिखाया, वाट ही नोज, जो वो जानता था, यानी वह उन्हें वही सिखा पाया जो वो खुद जानता था, यानी अपने बच्चों को वो सिर्फ वही चीज़ें सिखा पाया जो वो खुद जानता था। The art of making bangles, चूड़ियाँ बनाने की, मेकिंग बैंगल्स, चूड़ियाँ बनाने की आर्ट, कला, चूड़ियाँ बनाने की कला। आगे चलेंगे। इट इज हिज कर्मा, ये उसका कर्म है, हिज डेस्टिनी, उसका भाग्य है। यहाँ पे कहते हैं कि इट इज हिज कर्मा, ये उसका कर्म है, हिज डेस्टिनी, इसका भाग्य है, सेज मुकेश ग्रैंड मदर, मुकेश की दादी माँ कहती हैं। मुकेश की दादी माँ कहती हैं कि ये उसका कर्म है और यही उसका भाग्य है। Who has watched her own husband, who जिन्होंने, हैज़ वॉच्ड देखा है, हर ओन हस्बैंड अपने खुद के पति को, गो ब्लाइंड अंधा होते हुए, विद द डस्ट धूल से, फ्रॉम पॉलिशिंग पॉलिश की, द ग्लास ऑफ बैंगल्स चूड़ियों के कांच की। देखिए पूरा इसको थोड़ा सा उल्टा पढ़ना पड़ेगा कि बैंगल्स मतलब चूड़ियाँ, ग्लास मतलब कांच, तो चूड़ियों के कांच की पॉलिश की धूल से, डस्ट मतलब धूल, पॉलिश मतलब पॉलिश ही होता है, ग्लास मतलब कांच, बैंगल्स मतलब चूड़ी, तो चूड़ियों की या चूड़ियों के कांच की पॉलिश से की धूल से उन्होंने अपने खुद के पति को गो ब्लाइंड अंधा होते हुए देखा है। ठीक है, तो मुकेश की दादी माँ ने अपने खुद के पति को चूड़ियों के कांच की पॉलिश की धूल से अंधा होते हुए देखा है और फिर भी वो कहती हैं कि इट इज़ हिज कर्म, ये इसका कर्म है, हिज डेस्टिनी और इसका भाग्य है, यानी अपने बेटे के बारे में वो कह रही हैं, मुकेश के पिता के बारे में। Can a God given lineage, can क्या, गॉड गिवन ईश्वर के द्वारा प्रदत्त या ईश्वर के द्वारा दी गई लाइनेज वंश परंपरा एवर बी ब्रोकन कभी तोड़ी जा सकती है? यानी कहने का मतलब है कि अगर इसके बाप ने चूड़ियाँ बनाई हैं तो ये भी चूड़ियाँ बनाएगा, और इसने चूड़ियाँ बनाई है तो इसके बच्चे भी चूड़ियाँ ही बनाएंगे, और उनके बच्चे भी चूड़ियाँ ही बनाएंगे। यानी ये वंश परंपरा है कि इनके खानदान में जितने लोग होंगे सब चूड़ी ही बनाएंगे। क्लियर है यहाँ तक? तो कहना गॉड गिवन लाइनेज, लाइनेज मतलब वंश परंपरा, ठीक है। तो एवर एवर बी ब्रोकन कभी तोड़ी जा सकती है? तो क्या ईश्वर के द्वारा दी गई वंश परंपरा कभी तोड़ी जा सकती है? She implies, वो कहती हैं। इम्प्लाइज का मतलब तात्पर्य भी होता है, ठीक है, यानी उनका तात्पर्य है ऐसा, तो यानी वो ऐसा कहती हैं। बॉर्न इन द कास्ट, वो जाति में पैदा हुआ है ऑफ बैंगल मेकर्स, चूड़ियाँ बनाने वालों की। तो चूड़ियाँ बनाने वाली वालों की जाति में पैदा होकर दे हैव सीन नथिंग, उन्होंने कुछ नहीं देखा बट बैंगल्स, चूड़ियों के अलावा। तो चूड़ियाँ बनाने वाले लोगों की जाति में पैदा होकर, बैंगल मेकर्स चूड़ियाँ बनाने वाले लोगों की जाति में पैदा होकर they have seen nothing but bangles, उन्होंने चूड़ियों के सिवाय कुछ भी नहीं देखा। अब आगे ध्यान से समझिएगा। इन हाउस, घर में, यानी घर में भी चूड़ियाँ ही चूड़ियाँ हैं। इन द यार्ड, आंगन में, आंगन में भी चूड़ियाँ ही चूड़ियाँ। इन एवरी अदर हाउस, हर दूसरे घर में चूड़ियाँ हैं। एवरी अदर यार्ड, हर दूसरे आंगन में चूड़ियाँ ही हैं। यानी पड़ोसियों के यहाँ भी जाएंगे तो वो भी चूड़ी ही बना रहे हैं, तो उनके आंगन में भी चूड़ी, घर में भी चूड़ी, हर जगह चूड़ी ही चूड़ी। यहाँ तक हो गया ना। अब छोटा कर लेते हैं यहाँ पे। अब ध्यान से समझिएगा यहाँ पे कि every street in Firozabad, every street हर गली में, इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद की, फिरोजाबाद की हर गली में चूड़ियाँ ही चूड़ियाँ हैं। एक बार मैं पूरा रिवीजन कराता हूँ ताकि आपके डाउट्स रहें clear. Born in the caste of bangle makers, चूड़ियाँ बनाने वालों की जाति में पैदा होकर they have seen nothing but bangles, उन्होंने चूड़ियों के सिवाय कुछ नहीं देखा। इन द हाउस, घर में, इन द यार्ड, आंगन में, इन एवरी अदर हाउस, हर दूसरे घर में, एवरी अदर यार्ड, हर दूसरे आंगन में, एवरी स्ट्रीट, हर गली में, इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद की। तो फिरोजाबाद की हर गली में चूड़ियाँ हैं, हर दूसरे आंगन में चूड़ियाँ हैं, हर दूसरे घर में चूड़ियाँ हैं, हर आंगन में यानी इन द यार्ड उनके आंगन में भी चूड़ियाँ हैं, इन द हाउस उनके घर में भी चूड़ियाँ हैं, यानी इन द हाउस घर में भी चूड़ियाँ हैं, इन द यार्ड आंगन में भी चूड़ियाँ हैं, इन एवरी अदर हाउस हर दूसरे घर में भी चूड़ियों का ही व्यापार है, यानी हर दूसरे घर में भी चूड़ियाँ हैं, एवरी अदर यार्ड हर दूसरे आंगन में भी चूड़ियाँ ही हैं, एवरी स्ट्रीट हर गली में चूड़ियाँ हैं इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद की। यहाँ तक क्लियर है? जिस तरह से आप पढ़ना चाहें उस तरह से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आप सीधा इतना भी बोल सकते हैं कि इन द हाउस घर में, इन द यार्ड आंगन में, in the every other house हर दूसरे घर में, इन एवरी अदर यार्ड हर दूसरे आंगन में, एवरी स्ट्रीट हर गली में, इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद की। तो उन्होंने चूड़ियों के सिवाय कुछ नहीं देखा। आप लास्ट में इतना बोल देंगे तो भी क्लियर हो जाएगा। यानी बात सिर्फ इतनी सी है कि वो कहना चाहते हैं कि उन्होंने चूड़ियों के सिवाय कुछ भी नहीं देखा।
स्पायरल्स ऑफ बैंगल्स, आप इसका मतलब दो तरह से कह सकते हैं। आप कह सकते हैं बैंगल्स मतलब चूड़ियों के स्पायरल्स यानी ढेर, या फिर आप कह सकते हैं कि चूड़ियों के बंडल। अब चूड़ियों के रंग की बात हो रही है आगे, तो ध्यान से समझिएगा कि चूड़ियाँ कैसे कैसे रंग की हैं। सनी गोल्ड सुनहरे रंग की, पैडी ग्रीन, पैडी ग्रीन मतलब होता है धान जैसा हरा, ठीक है, तो धान की तरह हरे रंग की, रॉयल ब्लू, रॉयल ब्लू मतलब गहरा नीला, तो गहरे नीले रंग की, पिंक गुलाबी रंग की, पर्पल बैंगनी रंग की। यानी चूड़ियों के बंडल सुनहरे रंग के हैं, धान जैसे हरे रंग के हैं, गहरे नीले रंग के हैं, गुलाबी और बैंगनी रंग के हैं। और आगे कहते हैं कि एवरी कलर, वो लगभग हर कलर के हैं, हर रंग के हैं। बॉर्न आउट जो बनी है ऑफ द सेवन कलर, सात रंगों से, ऑफ द रेनबो इंद्रधनुष के, तो इंद्रधनुष के सात रंगों से बने लगभग सभी रंगों की चूड़ियां हैं, ठीक है। या फिर आप लगभग को हटाकर सीधा ऐसे कह सकते हैं कि इंद्रधनुष के सभी सात रंगों से बनी सभी रंग की चूड़ियां हैं, ठीक है। यहाँ हो गया, छोटा कर लेते हैं इसको कि ताकि हमारे डाउट्स क्लियर रहें। यहाँ पे सीधा इतना कहना चाहते हैं कि इंद्रधनुष के सभी सात रंगों में बनी चूड़ियाँ हैं, यानी चूड़ियाँ बहुत सारे रंगों की हैं, ठीक है। लेखिका ने देखा होगा कि भाई आपने भी, आप मार्केट निकल जाओ, आपको चूड़ियों के बहुत सारे रंग दिख जाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे मैं आपके स्तर पे आऊँ, यानी मैं ऐसे पढ़ाता हूँ जैसे मैं चाहता था कि काश मेरे अध्यापक ने पढ़ाया होता तो मुझे समझ में आता, तो इस तरह पे मैं अभी आपके स्तर से सोच रहा हूँ। तो देखिए सीधी सी बात यहाँ पे इतनी ही है कि स्पायरल्स ऑफ बैंगल्स, बैंगल्स यानी चूड़ियों के बंडल पड़े हुए हैं। सनी गोल्ड वो सुनहरे रंग के हैं, पैडी ग्रीन ग, मतलब गहरे हरे रंग के हैं या धान जैसे गहरे हरे रंग के हैं, रॉयल ब्लू गहरे नीले रंग के हैं, पिंक गुलाबी रंग के हैं, पर्पल रंग के हैं और बैंगनी रंग के हैं। तो हमको इतना तो आता है, हमको रंगों के नाम तो बहुत अच्छी तरह से पता है, तो हमने पढ़ लिया। अब ये अगला सेंटेंस जो है ये थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहा है। तो आप जानते हैं कि रेनबो यानी इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, तो आपको इतना कहना है कि इंद्रधनुष के सभी सात रंगों में बनी चूड़ियां हैं, यानी इंद्रधनुष में जितने सात रंग हैं उन सभी रंगों की चूड़ियां यहाँ पर बनी हुई हैं, ठीक है। छोटा हो गया ना कि एवरी कलर, हर कलर में चूड़ियां बनी हैं। Burn out of seven colours, उन सात रंगों से, ऑफ द रेनबो इंद्रधनुष के, तो इंद्रधनुष के सात रंगों के सभी रंगों में चूड़ियां बनी हुई हैं। अब ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है ना, आपको ज़्यादा जानना हो तो आप मार्केट चले जाइए, चूड़ियाँ ही चूड़ियाँ दिख जाएंगी, ठीक है। अब मैं आगे चलूँ तो लाई इन माउंट्स, ये ढेर के रूप में पड़ी हुई हैं, इन द अनकेप्ट यार्ड्स, आंगन में बिखरी हुई।
आर पाइल्ड, पाइल्ड मतलब होता है ढेर लगाना या गांजना, ठीक है, आप लादना भी कह सकते हैं। तो आर पाइल्ड इन्हें लादा जाता है ऑन फोर व्हील्ड, चार पहिए की हैंड, हाँ, हैंड कार्ट, हथ गाड़ी में। इन्हें चार पहिए वाली हथ गाड़ी पर लादा जाता है। पुश्ड और धक्का लगाया जाता है बाय यंग मैन, नवयुवक पुरुषों के द्वारा, अलॉन्ग द नैरो लेन्स, सकरी गलियों में, ऑफ द सैंटी टाउन, इस सैंटी टाउन, सैंटी टाउन मतलब होता है झोपड़ियों वाले कस्बे की, तो झोपड़ियों वाले कस्बे की नैरो लेन, सकरे गलियों में या सकरी गलियों में नवयुवकों के द्वारा इन्हें धक्का दिया जाता है। यानी लोग जो नवयुवक हैं, नौजवान लोग हैं, वो धक्का ले, धक्का देकर इस हथ गाड़ी से, यानी हथ गाड़ी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं। ये बात यहाँ पे कही जा रही है। थोड़ा सा और आसान करते हैं कि स्पायरल ऑफ बैंगल्स एक बार फिर से लास्ट है, ठीक है, क्योंकि आपके डाउट्स ना रहे, मेरा केवल इतना ही तात्पर्य है और मैंने थोड़ा सा ज़्यादा खींच दिया है। तो स्पायरल ऑफ बैंगल्स, चूड़ियों के जो बंडल हैं जो कि सनी गोल्ड सुनहरे रंग के हैं, धान की तरह हरे रंग के हैं, गहरे नीले रंग के हैं, गुलाबी और बैंगनी रंग के हैं, और ये लगभग इंद्रधनुष के सभी सात रंगों से बनी हुई चूड़ियाँ यहाँ पर मौजूद हैं। Lie in the mounds in unkempt yard, और लाई इन द माउंट्स, और इनके ढेर लगे पड़े हैं इन अनकेम्प्ट यार्ड, आंगन में, आंगन में ढेर लाई पड़ी हुई हैं, माउंट्स ढेर के रूप में, अनकेप्ट बिखरी हुई यार्ड्स आंगन में, और ये आंगन में बिखरी हुई या अस्त व्यस्त पड़ी हुई हैं, ठीक है। या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि आंगन में इनका ढेर लगा हुआ है और ये अस्त व्यस्त पड़ी हुई हैं। और अब यहाँ पे आगे कहते हैं कि आर पाइल्ड, और इन्हें लाद कर on four wheeled hand cart, चार पहिया हथ गाड़ी पर इन्हें लाद कर पुश्ड बाय यंग मैन, नौजवानों के द्वारा या नवयुवकों के द्वारा धक्का दिया जाता है, यानी कि नवयुवकों के द्वारा ले जाया जाता है अलॉन्ग द नैरो लेन्स, इन सकरी गलियों में, ऑफ सेंटी टाउन, इस झोपड़ियों वाले कस्बे के। तो झोपड़ियों वाले कस्बे की सकरी गलियों में नौजवान पुरुषों या नौजवान युवकों के द्वारा इन्हें धक्का दिया जाता है। किसे धक्का दिया जाता है? चार पहिया हथगाड़ी को, ठीक है। अब क्लियर हो गया यहाँ तक कि चार पहिया हथगाड़ी पर इन्हें लाद कर नौजवान पुरुषों के द्वारा इस झोपड़ियों वाले कस्बे की पतली या सकरी गलियों में इन्हें धक्का दिया जाता है। आगे चलें, अब जिसे धक्का दिया जा रहा है वो है चार पहिया हथगाड़ी। एंड इन डार्क हटमेट्स, आगे कहते हैं कि and in dark hutments, dark मतलब होता है अंधेरी, हटमेट्स मतलब होती है झुग्गियाँ या फिर कह सकते हैं झोपड़ियाँ। तो और अंधेरी झोपड़ियों में, नेक्स्ट टू लाइंस, एक पंक्ति में, नेक्स्ट यानी नेक्स्ट मतलब होता है सामने, लाइन मतलब होता है पंक्ति, तो पंक्ति में फ्लेम, नेक्स्ट मतलब सामने, तो सामने किसके सामने, देखिए ऑयल लैंप यहाँ पे है, ऑयल लैंप का मतलब होता है तेल का दीपक, फ्लिकरिंग मतलब होता है टिमटिमाना, फ्लेम मतलब होता है लव, तो तेल के दीपक की टिमटिमाती हुई लौ के सामने, नेक्स्ट मतलब सामने, ठीक है। लाइंस, अब यहाँ पे सिट, लाइंस मतलब होता है पंक्तियाँ, सिट मतलब होता है बैठना, तो पंक्तियों में बैठकर और अंधेरी झोपड़ियों में तेल के दीपक की टिमटिमाती लौ के सामने पंक्तियों में बैठकर। समझ में आ गया। बॉयज़ एंड गर्ल्स, लड़के और लड़कियां, विद देयर फादर्स, अपने पिता, एंड मदर और माता के साथ, अपने पिता और माता के साथ वेल्डिंग जोड़ते हैं पीसेस टुकड़ों को, ऑफ कलर्ड ग्लास रंगीन कांच के टुकड़ों को जोड़ते हैं। यहाँ पर इतना समझिए, तो रंगीन कांच के टुकड़ों को जोड़ते हैं इनटू सर्कल्स वृत्ताकार घेरे पर, ऑफ बैंगल्स चूड़ियों के, यानी वृत्ताकार मतलब गोलाकार, चूड़ी गोलाकार होती है ना, तो वृत्ताकार घेरे पर जोड़ते हैं। तो फिर से एक बार कि यहाँ पे अंधेरी झोपड़ियों में तेल के दीपक की टिमटिमाती लौ के सामने बैठकर लड़के और लड़कियां अपने माता-पिता के साथ welding piece of coloured glass रंगीन कांच के टुकड़ों को जोड़ते हैं इनटू सर्कल्स यानी वृत्ताकार घेरे में और बैंगल्स चूड़ियों के, या फिर वृत्ताकार घेरे पर भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे सीधा इतना है कि रंगीन कांच के टुकड़ों को चूड़ियों के वृत्ताकार घेरे पर जोड़ते हुए बच्चे और बच्चियाँ यानी लड़के और लड़कियाँ अपने माता-पिता के साथ तेल के दीपक की टिमटिमाती लौ के सामने बैठे रहते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे चलेंगे। देयर आइज, उनकी आंखें आर मोर एडजस्टेड, कहीं ज़्यादा एडजस्ट हो गई हैं टू द डार्क, अंधेरे की, यानी उनकी आंखें, उनकी आंखों को अंधेरे की आदत पड़ चुकी है than to the light outside, बाहर के प्रकाश की अपेक्षा। तो बाहर के प्रकाश की अपेक्षा उनकी आंखों को डार्क, अंदर के अंधेरे की आदत पड़ चुकी है। ठीक है, तो देयर आइज, उनकी आंखें आर मोर एडजस्टेड यानी उनकी आंखों को आदत पड़ चुकी है टू द डार्क, अंधेरे की, than to the light outside, बाहर के प्रकाश की अपेक्षा। तो बाहर के प्रकाश की अपेक्षा उनकी आंखों को अंधेरे की आदत पड़ चुकी है। दैट इज़ वाई, और इसीलिए दे ऑफ्टन, वो कई बार एंड अप लूजिंग, खो देते हैं देयर आई साइट, अपनी आंखों की ज्योति।
और इसीलिए वो कई बार अपनी आँखों की ज्योति खो देते हैं बिफोर दे बिकम अडल्ट्स, प्रौढ़ होने से पहले, जवान होने से पहले या वृद्ध होने से पहले, यानी एक उम्र कम से कम चालीस पैंतालीस के बाद, ठीक है। तो वृद्ध होने से पहले सीधा सीधा ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे that is why they often end up losing their eyesight, और इसीलिए वो कई बार अपनी आँखों की ज्योति खो देते हैं बिफोर दे बिकम एडल्ट्स, वृद्ध होने से पहले, ठीक है। यानी बहुत ज़्यादा वृद्ध नहीं, एडल्ट मतलब प्रौढ़, ठीक है, ना बहुत ज़्यादा बूढ़ा ना बहुत ज़्यादा जवान, बीच में, ठीक है। तो अब आगे चलेंगे। सविता, आगे कहते हैं कि Savita a young girl, Savita, Savita, Savita a young girl, Savita जो कि एक छोटी लड़की है, इन ड्रैब पिंक ड्रेस, उसने ड्रैब भद्दी पिंक गुलाबी ड्रेस मतलब पोशाक, उसने भद्दी गुलाबी पोशाक पहन रखी है। सिट्स अलोंग साइड, सिट्स और वो बैठी है, अलोंग साइड बगल में, एन एल्डरली वुमेन एक बूढ़ी महिला के, और वो एक बूढ़ी महिला या एक बूढ़ी औरत के बगल बैठी हुई है, शोल्डरिंग और जोड़ रही है पीसेस ऑफ ग्लास कांच के टुकड़ों को। सविता एक छोटी लड़की है जिसने भद्दी गुलाबी पोशाक पहन रखी है और एक वृद्ध महिला के बगल बैठी हुई है और शोल्डरिंग पीसेस ऑफ ग्लास कांच के पीसेस टुकड़ों को सोल्ड कर रहे, सोल्डरिंग कर रही है, जोड़ रही है। एज हर हैंड्स और उसके हाथ मूव मैकेनिकली, उसके हाथ मशीन की तरह चल रहे हैं। लाइक द टोंग्स जैसे कि चिमटे चलते हैं ऑफ अ मशीन, मशीन के, जैसे कि मशीन के चिमटे चलते हैं यानी मशीन के हाथ, ठीक है। तो जिस तरह से मशीन चलती है ना उसी तरह से उसके हाथ मूव कर रहे हैं, यानी कोई भी काम आप डेली करो तो आपको उसकी आदत हो जाती है। तो यही बात यहाँ पे कही जा रही है कि as her hands move mechanically, उसके हाथ मशीन की तरह चल रहे हैं, लाइक जैसे the tongue of a machine, जैसे मशीन के चिमटे चलते हैं। वंडर और आश्चर्य करती हूँ मैं, यानी मुझे इस बात पर आश्चर्य है, लेखिका कहती हैं कि इफ़ she knows की क्या वो जानती है द सेंसिटी पवित्रता को ऑफ द बैंगल्स उन चूड़ियों की शी हेल्प्स मेक जिन्हें वो बना रही है। और मुझे इस बात पर आश्चर्य है कि क्या जो चूड़ियाँ वो बना रही है उनकी पवित्रता को वो जानती है। इट सिम्बलाइजेस ये प्रतीक है एन इंडियन वुमेन सुहाग, एक इंडियन वुमेन एक भारतीय महिला के सुहाग की, ये एक भारतीय महिला के सुहाग की निशानी है। ऑस्पिशियसनेस इन मैरिज, और मैरिज विवाह में ऑस्पिशियसनेस शुभ हैं और विवाह में इन्हें शुभ माना जाता है। यानी भाई चूड़ी ये सारी श्रृंगार की चीज़ों के बिना विवाह तो हो नहीं सकता, तो विवाह में इन्हें शुभ माना जाता है, यानी ये विवाह में शुभता के प्रतीक हैं।
It will dawn on her, it will ये डॉन ऑन हर उस पर अचानक, सडनली अचानक, वन डे एक दिन, तो एक दिन अचानक उसे ये पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पे कहना चाहते हैं कि एक दिन उसे ये अचानक पता चलेगा, व्हेन जब ही हेड, his, his होगा, हर है, ठीक है, तो हर हेड जब उसका सर इज ड्रैप ढक दिया जाएगा विथ अ रेड वेल एक लाल घूंघट में, तो एक दिन जब उसका सर लाल घूंघट में ढक दिया जाएगा तो it will dawn on her suddenly, तो उसे अचानक ये पता चलेगा, ठीक है। सीधा सीधा पढ़िए, कंफ्यूज नहीं होना है। तो it will dawn on her suddenly one day, एक दिन उसे ये अचानक पता चलेगा, when her head is draped with a red veil, जब उसका सर एक लाल घूंघट में ढक दिया जाएगा, हर हैंड्स और उसके हाथ डेड रेड लाल रंग दिए जाएंगे विथ हिना मेहंदी से, और उसके हाथों को मेहंदी से लाल रंग दिया जाएगा, या फिर उसके हाथों में मेहंदी लगा दी जाएगी, ठीक है। एंड रेड बैंगल्स और लाल चूड़ियाँ rolled on to her wrists, उसकी कलाइयों में लाल चूड़ियाँ पहना दी जाएंगी। She will then become a bride, she will then और तब वहाँ बिकम अ ब्राइड एक दुल्हन बन जाएगी, और तब वो एक दुल्हन बन जाएगी, लाइक द ओल्ड वुमेन उसी बूढ़ी महिला की तरह, बिसाइड्स हर जो उसके बगल बैठी है, जो उसके बगल है ऐसे भी कह सकते हैं, तो अपने बगल बैठी बूढ़ी महिला की तरह, हु जो बिकम वन एक दुल्हन बनी थी, मैनी ईयर्स अगो कई साल पहले, यानी बूढ़ी मह-, महिला भी तो कभी दुल्हन बनी होगी, तो वही कहती हैं कि वो महिला जो कई साल पहले दुल्हन बनी थी उसी महिला की तरह ये भी एक दुल्हन बन जाएगी। तो लाइक द ओल्ड वुमेन उसी वृद्ध महिला की तरह, बिसाइड्स हर जो उसके बगल बैठी है, who become one many years ago जो कई साल पहले एक दुल्हन बनी थी। She still has bangles, she उसके हाथों में still has bangles in her wrist, उसकी कलाइयों में स्टिल हैज़ बैंगल्स अभी भी चूड़ियां हैं, यानी उसने अपनी कलाइयों में अभी भी चूड़ियां पहन रखी हैं, वो वृद्ध महिला जो है उसकी बात हो रही है। But no light in her eyes, लेकिन उसकी आंखों में प्रकाश नहीं है, ठीक है, लेकिन उसकी आंखों में प्रकाश नहीं है मतलब उसकी आंखों में चमक नहीं है, ठीक है, जैसे आप चमक होते ही है, खुश होते हो, वो खुश नहीं है, वो बस शांति से बैठी हुई है बस, ठीक है, तो उसकी आंखों में चमक नहीं है। एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया, ये तो एकदम हिंदी ही है कि एक वक्त यानी एक टाइम, सुबह आप खाना खाते हैं, शाम भी आप खाना खाते हैं, तो एक वक्त मतलब सुबह का खाना, ठीक है, या फिर शाम का भी खाना कह सकते हैं, मतलब दोनों टाइम में कोई एक बार बस, ठीक है। तो एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया, एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया, सी सेज वो कहती है, वो बूढ़ी महिला कहती है कि मैंने एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया। इन अ वॉइस, एक ऐसी आवाज़ में, ड्रेन्ड ऑफ जॉय, जिसका आनंद कहीं खो गया है।
एक ऐसी आवाज़ में जिसका आनंद खो गया है या समाप्त हो गया है, वो कहती है। शी हैज़ नॉट एंजॉयड, उसने कभी आनंद नहीं लिया, इवन कभी भी, उसने कभी भी आनंद नहीं लिया, वन फुल मील, भरपेट भोजन का, in her entire life time, अपने पूरे जीवन में। उसने अपने पूरे जीवन में कभी भी भरपेट भोजन का आनंद नहीं लिया। यानी भाई कैसी बड़ी बात यहाँ पे कही जा रही है कि यानी ना सुबह ना शाम, आप सोचिए आपको तो दोनों टाइम का खाना मिलता है, फिर भी आप मम्मी पापा से लड़ते रहते हो कि मम्मी हवाई जहाज़ दिला दो, गाड़ी दिला दो, उसके पास लंबा वाला बैग है वो दिला दो, साइकिल दिला दो। अरे खिला रहे हैं, यही बहुत बड़ी बात है। सोचो इस स्तर पे सोचो तो बहुत बड़ी बात है, दूसरा कोई खिलाए तो चमड़ी उधेड़ ले ना। तो वही बात यहाँ पे कहते हैं कि she has not enjoyed even one full meal in her entire life, उसने अपने पूरे जीवन में कभी भी भरपेट भोजन नहीं किया था। That's what she has reaped, that's what, और यही शी हैज़ रीप्ड उसे मिला, उसे केवल इतना ही मिला है। क्या मिला है कि हर हस्बैंड, उसका एक पति है, एन ओल्ड वुमेन जो है कि बूढ़ा व्यक्ति है, विथ अ फ्लोइंग बियर्ड, जिसकी दाढ़ी लहरा रही है, यानी लहराती हुई दाढ़ी वाला एक बूढ़ा व्यक्ति उसका पति है। व्हाट शी हैज़ रीप्ड, और उसे यही मिला है, यानी पति ही मिला है, बाकी सुख उसे नहीं मिला। I know nothing except bangles, sorry sorry यहाँ पे कहते हैं सेज, वो पति उसका कहता है कि I know nothing, मैं कुछ नहीं जानता, एक्सेप्ट बैंगल्स, यानी मैं चूड़ियों के अलावा कुछ भी नहीं जानता, यानी उसे चूड़ियाँ बनाने के अलावा कोई दूसरा काम नहीं आता। All I have done is, मैं जो कुछ भी कर सका, मेक अ हाउस, वो एक घर बनाना है, यानी मैं केवल एक घर बना सका, फॉर द फैमिली, परिवार के लिए, टू लिव इन, रहने के लिए। तो मैं परिवार के रहने के लिए केवल एक घर बना सका, बस। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, कुछ भी कठिन नहीं है, इसलिए मैं रिवीजन नहीं करा रहा, ठीक है, बहुत ज़्यादा इजी है। आगे कहते हैं कि हियरिंग हिम, उसे सुनकर, वन वंडर्स, एक व्यक्ति यानी कोई भी व्यक्ति आश्चर्य करेगा, उसकी बात को सुनकर कोई भी व्यक्ति आश्चर्य करेगा कि इफ़ कि ही हैज़ अचीव्ड, कि क्या उसने प्राप्त कर लिया है, व्हाट मैनी हैव फेल्ड, जिसे प्राप्त करने में कई लोग फेल हो जाते हैं, असफल हो जाते हैं, इन their life time, अपने पूरे जीवन में। ठीक है, कहने का मतलब है कि he has a roof over his head, उसके सर पर एक छत है। बहुत सारे लोग दुनिया में ऐसे हैं जिनके सर पर छत भी नहीं है और वो अपने पूरा जीवन सड़कों पर सोकर बिता देते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं। गरीबी बहुत बुरी चीज़ है। चलिए छोड़िए, बात इतनी लंबी नहीं ले चलते, हम अपने चैप्टर पर रहेंगे, चैप्टर से नहीं भटकना है। ठीक है, तो हियरिंग हिम, उससे की बातों को सुनकर, वन वन वंडर्स, कोई भी व्यक्ति आश्चर्य करेगा कि क्या उसने वो प्राप्त कर लिया है जिसे पाने में कई लोग असफल हो जाते हैं इन their life time, अपने पूरे जीवन काल में। यानी उसकी बात को सुनकर कोई भी आश्चर्य करेगा, कोई भी व्यक्ति सोचेगा कि क्या उसने वो प्राप्त कर लिया है जो बहुत से लोग अपने पूरे जीवन में प्राप्त नहीं कर पाते। He has a roof over his head, उसके सर पर कम से कम एक छत है।
द क्राई रुदन, रोना, ऑफ नॉट हैविंग मनी, पैसों के ना होने का, टू डू एनीथिंग, कुछ और व्यापार करने के, कुछ और काम करने के, एक्सेप्ट बजाय, कैरी ऑन जारी रखने के, द बिजनेस व्यापार को, ऑफ मेकिंग बैंगल्स चूड़ियाँ बनाने के। अब इसको उल्टा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान से समझिए। तो मेकिंग बैंगल्स चूड़ियाँ बनाने के, बिजनेस व्यापार को, कैरी ऑन जारी रखने के अलावा, टू डू एनीथिंग कुछ और करने या कोई दूसरा व्यापार करने के लिए, नॉट हैविंग मनी पैसे ना होने का, क्राई रुदन रोना। क्लियर है यहाँ तक? अभी और आगे चलेंगे, ठीक है। Not even enough to eat, not even और यहाँ तक, इनफ टू ईट खाने के लिए भी पर्याप्त ना होने का क्राई रुदन। एक ही चीज़ को मैं समझाऊंगा, बट पहले मैं एक एक का एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है, एक एक वर्ड समझा रहा हूँ, फिर मैं जोड़ के समझाता हूँ आपको। मैं नहीं चाहता कि आप थोड़ा सा भी कंफ्यूज हों, ठीक है, क्योंकि एक बार पढ़ने के बाद दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है। तो rings in every home, rings मतलब गूंजता है, इन एवरी होम हर घर में, ठीक है। अब यहाँ तक क्लियर है, मैंने सारा बता दिया, आप जोड़िए देखिए। तो बैंगल्स मेकिंग चूड़ियाँ बनाने के, बिजनेस व्यापार को, कैरी ऑन जारी रखने के, एक्सेप्ट अलावा, तो चूड़ियाँ बनाने के व्यापार को जारी रखने के अलावा, टू डू एनीथिंग कोई दूसरा व्यापार करने के लिए, नॉट हैविंग मनी पैसे ना होने का, not even enough to eat और खाने के लिए भी पर्याप्त ना होने का, क्राई रुदन या रोना, रिंग्स इन एवरी होम हर घर में गूंजता है, ठीक है। यानी चूड़ियाँ बनाने के काम को या व्यापार को जारी रखने के अलावा कोई दूसरा व्यापार करने के लिए पैसे ना होने के और खाने के लिए भी पर्याप्त ना होने का जो रुदन है वो हर घर में गूंजता है। क्लियर है यहाँ तक? द यंग मैन नवयुवक जो हैं, जो नए युवा लोग हैं, इको दोहराते हैं, द लैमेंट दुख को, ऑफ देयर एल्डर्स अपने बुजुर्गों के। तो युवा लोग अपने बुजुर्गों के दुख को दोहराते हैं, यानी युवा लोग अपने बुजुर्गों के दर्द को ही प्रतिध्वनि करते हैं। यानी पिताजी गरीब तो बेटा भी गरीब, ठीक है, अब बेटे का बेटा होगा वो भी गरीब, यानी सब लोग बड़े कष्ट में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। क्लियर है यहाँ तक? तो आप सीधा कह सकते हैं कि the young man echo the lament दर्द को चिल्लाते हैं या दोहराते हैं, यंग मैन नवयुवक लोग, ऑफ देयर एल्डर्स अपने बुजुर्गों के, तो युवा लोग अपने बुजुर्गों के दर्द को ही दोहराते हैं या चिल्लाते हैं। Little has moved with time it seems in Firozabad, Firozabad में इट सीम्स ऐसा लगता है, little has moved with time समय के साथ कुछ भी नहीं बदला।
ऐसा लगता है कि फिरोजाबाद में समय के साथ कुछ भी नहीं बदला। आगे ध्यान से समझिए, ईयर्स मतलब वर्षों, वर्ष जो भी कहना चाहें, साल, वर्ष। माइंड मतलब चेतना, दिमाग, मस्तिष्क। नंब मतलब शून्य कर देना, चेतना को शून्य कर देने वाला टॉयल परिश्रम। तो चेतना को शून्य कर देने वाले वर्षों के परिश्रम ने, years of mind numbing toil, toil मतलब परिश्रम, माइंड मतलब चेतना, सोचना, विचार, मतलब माइंड, दिमाग, जो कहना चाहें कह सकते हैं, बट यहाँ पे चेतना कहना है आपको, ठीक है। तो माइंड नंब, नंब मतलब शून्य, तो चेतना को शून्य कर देने वाले वर्षों के परिश्रम ने हैव किल्ड मार दिया है आर इनिशिएटिव, आल इनिशिएटिव मतलब पहल करने की एबिलिटी, योग्यता को, टू ड्रीम और सपने देखने की योग्यता को, यानी सपने देखने और पहल करने की योग्यता को या क्षमता को किल्ड मार दिया है। फिर से कि चेतना को शून्य कर देने वाले वर्षों के परिश्रम ने सपने देखने और पहल करने की योग्यता को मार दिया है। Why not organise yourselves, तो why not क्यों नहीं ऑर्गेनाइज इकट्ठा हो जाते या संगठित हो जाते योरसेल्फ्स आप सब लोग, तो आप लोग इकट्ठा क्यों नहीं जो हो जाते इनटू अ कोऑपरेटिव सहकारी समिति के रूप में, यानी आप लोग अपनी एक सहकारी समिति क्यों नहीं बनाते। यानी सहकारी समिति जैसे कुछ लोग होते हैं, जैसे कि गांव में पंचायत, जब तक पांचों लोग डिसाइड नहीं करेंगे कि किसको क्या काम करना है, किसको कितनी प्रॉपर्टी देनी है, तब तक कोई भी उसमें हस्तक्षेप नहीं करेगा। उसी तरह से कंपनी वगैरह में कर्मचारी होते हैं, वो लोग बताते हैं कि भाई उनकी समिति होती है और वो बताती है कि भाई अगर कंपनी तनख्वाह नहीं दे रही तो काम बंद कर दो, इतनी तनख्वाह चाहिए तो काम बंद कर दो, हड़ताल करो, हड़ताल के बाद जब तनख्वाह बढ़ जाएगी तब काम करेंगे, ये सारी चीज़। तो आप लोग अपनी एक सहकारी समिति क्यों नहीं बनाते हो? I ask मैंने पूछा, ग्रुप एक युवा ग्रुप से, एक समूह से, ऑफ यंग मैन नव युवकों के, तो मैंने युवकों के एक समूह से पूछा, हु हैव फॉलन जो फॉल हो गए हैं, फंस गए हैं, इनटू द वेसियस सर्कल कुचक्र में, ऑफ मिडल मैन बिचौलियों के, जो बिचौलियों के कुचक्र में फंस गए हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया, यहाँ पे छोटा करेंगे तब आगे चलेंगे। देखिए, why not organise yourself into a cooperative, आप लोग अपनी एक सहकारी समिति क्यों नहीं बनाते, यानी जब तक सभी लोग सहमत नहीं होंगे तब तक कोई काम नहीं करना, ठीक है। तो I ask a group of young man, मैंने नवयुवकों के एक ग्रुप से पूछा, who have fallen into the vicious circus, जो कुचक्र में फंस गए हैं, फॉलन मतलब फंसना, ऑफ मिडल्स मैन, मिडल मैन बिचौलियों के, जो बिचौलियों के कुचक्र में फंस गए हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो हु जिन्होंने, यानी उन्हीं बिचौलियों ने, हु ट्रैप्ड फंसाया था, देयर फादर्स उनके पिताओं को, एंड फोर फादर्स और उनके पूर्वजों को, यानी जो ऐसे बिचौलियों के कुचक्र में फंस गए हैं जिन्होंने उनके पिताओं और उनके पूर्वजों को जाल में फंसाया था। यहाँ तक क्लियर है। आगे, Even if we get organised, even भले ही, वी गेट ऑर्गेनाइज्ड हम इकट्ठा हो जाएं, अगर हम संगठित हो जाएं या फिर भले ही हम संगठित हो जाएं या फिर हम सभी अगर इकट्ठा हो जाएं, जैसे कहना चाहे कह सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ऐसे कह देते हैं कि भले ही हम सब इकट्ठा हो जाएं, वी आर द वंस, फिर भी हम ही लोग, who will be hauled up, घसीटे जाएंगे बाय द पुलिस, पुलिस के द्वारा, फिर भी हम ही लोग घसीटे जाएंगे पुलिस के द्वारा, बीटन और पीटे जाएंगे, एंड ड्रैग टू जेल, और जेल में बंद किए जाएंगे, फॉर डूइंग समथिंग इलीगल, कोई गैर कानूनी काम करने के आरोप में। नहीं समझ में आया? ध्यान से समझिए। अब ये लोग बच्चों से काम करा रहे हैं, तो भाई जो साहूकार हैं, जो बड़े-बड़े मतलब उन कंपनियों के मालिक हैं, यानी चूड़ियाँ बनाने वाला सबका सब व्यापार जो करते हैं, वो बड़े-बड़े लोग तो कह देंगे कि भाई हम तो कहते नहीं कि अपने बच्चों से काम कराएं, और वो पैसे वगैरह दे के अलग हो जाएंगे, हट जाएंगे। लेकिन फंसेगा कौन? ये गरीब लोग, क्योंकि इनके पास ना उतना जागरूकता है और ना ही ये लोग उतना शिक्षित हैं, क्योंकि बचपन से ही ये चूड़ियाँ बना रहे हैं। सोचिए आप कहानी पढ़ के इतना समझ गए होंगे आप ना, तो पुलिस वाले सारा आरोप इन पर डाल देंगे कि भैया तुम ही लोग तो अपने बच्चों से काम करा रहे हो, क्योंकि साहूकार तो बोलेंगे कि हमने तो कहा ही नहीं कि ये कराएं ना, क्योंकि अपनी झोपड़ियों में काम करा रहे हो तो कौन बोलेगा, आप ही लोग फंसोगे ना। वही चीज़, even if if we get organised, भले ही हम सब इकट्ठा हो जाएं, वी आर द वंस, फिर भी हम ही लोग, who will be hauled by hauled up by police, हम ही लोग पुलिस के द्वारा घसीटे जाएंगे, बीटन और पीटे जाएंगे, and drag to the jail, और जेल में बंद किए जाएंगे, फॉर डूइंग समथिंग इलीगल, कोई गैर कानूनी काम करने के आरोप में। दे से, वो लोग ऐसा कहते हैं। There is no leader among them, there is no leader, कोई नेता नहीं है, कोई लीडर नहीं है, अमोंग देम उनमें, उनका कोई लीडर नहीं है। नो वन, और कोई ऐसा नहीं है, हु कुड हेल्प देम, जो उनकी सहायता कर सके, सी देखने में, थिंग्स चीज़ों को, डिफरेंटली अलग अंदाज में या अलग नज़रिए से, और कोई भी ऐसा नहीं है जो उन्हें अलग ढंग से या अलग नज़रिए से देखने में मदद कर सके। देयर फादर्स, उनके पिता, आर एज टायर्ड, उतने ही थके हुए हैं, एज दे आर, जितना वो खुद। तो उनके पिता भी उनकी ही तरह बहुत थके हुए हैं, या फिर उनके पिता भी उनकी ही तरह थके हुए हैं। They talk endlessly in a spiral, spiral endlessly मतलब लगातार, स्पायरल मतलब चक्र, एक तरह से कह सकते हैं कि वो एक चक्र में बातें करते हैं, वो लगातार एक ही बात करते हैं, ठीक है। तो वो लगातार एक ही बात बोलते हैं या फिर वो कुंडली नुमा बात करते हैं। कुंडली नुमा मतलब गोलाकार, इस तरह से, यानी पहले तो बात करेंगे, देखिए यहाँ पे देखिए दैट मूव्स जो शुरू होती है फ्रॉम पॉवर्टी, गरीबी से, यानी पहले बात करेंगे गरीबी की, टू अपैथिटी, अपैथिटी मतलब उदासीनता, तो जाएगी, फिर बात करेंगे उदासीनता की, ठीक है। और फ्रॉम मूव्स फ्रॉम पॉवर्टी, जो गरीबी से, अपाथिटी उदासीनता, उदासीनता से ग्रीड लालच, लालच की बात करेंगे, एंड टू इनजस्टिस, फिर अन्याय की बात करेंगे। बात को समझिए, समझाने के लिए लिख रहा हूँ। यानी पहले तो बोलेंगे कि हम लोग बहुत गरीब हैं, हम लोग कर ही क्या सकते हैं। फिर बोलेंगे उदासीनता, यानी हमारे बस का कुछ नहीं है, वो बड़े बड़े लोग हैं, वो हम लोग हम ही को फंसा देंगे। और लालच, वो बड़े लोग बहुत लालची हैं, घूस वगैरह दे के बच लेंगे, हम लोग फंस जाएंगे। फिर अन्याय, यानी हमारे साथ गलत हो जाएगा, हम लोग जेल चले जाएंगे अगर हम कुछ करते हैं, और वो लोग बड़े लोग तो बच जाएंगे। और फिर बात करेंगे हम लोग तो बहुत ही गरीब हैं भाई, हम कर ही क्या सकते हैं। फिर वही बात उदासीनता, यानी हमारे बस का कुछ नहीं है। लालच, वो बहुत लालची हैं, पैसा वगैरह दे के काम करा लेंगे अपना। अन्याय, हम ही लोग जेल में जाएंगे। फिर वही बात। तो यानी एक ही चीज़ को वो घूमते रहे, घूमते रहते हैं। तो they talk endlessly in a spiral, मतलब वो कुंडली नुमा बात करते हैं, वो एक ही बात को बार बार दोहराते हैं या वो लगातार चक्र की तरह एक ही बात बोलते हैं। दैट मूव्स फ्रॉम पुवर्टी, जो गरीबी से शुरू होती है, टू इम्पाथिटी, गरीबी से शुरू होकर उदासीनता पर जाती है, अपाथिटी टू ग्रीड, उदासीनता से शुरू होकर लालच पर जाती है, ग्रीड एंड टू इनजस्टिस, और लालच से अन्याय पर जाती है। यानी वो लोग एक ही बात को बार बार बोलते हैं या फिर वो कुंडली नुमा बात करते हैं या वो चक्र के समान एक ही बात बोलते हैं जो गरीबी से उदासीनता, उदासीनता से लालच और लालच से अन्याय तक पहुंच जाती है। कई तरह से बता दिया, जैसे मन हो वैसे पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे ये लास्ट है भाई, चलो आगे लास्ट पे। लिसनिंग, लिसनिंग टू देम, उनकी बातों को सुनकर, आई टू आई सी, मैं देखती हूँ, टू डिस्टिंक्ट वर्ल्ड्स, दो अलग अलग संसार को। तो उनकी बातों को सुनकर आई सी, मुझे दिखाई देते हैं, टू डिस्टिंक्ट वर्ल्ड्स, दो अलग अलग संसार। तो उनकी बातों को सुनकर मुझे दो अलग अलग संसार दिखाई देते हैं। वन, पहला संसार तो वो है ऑफ द फैमिली, जो परिवार है, यानी एक तो ऐसे परिवार का संसार है caught in a web of poverty, caught जो फंसा है, इन अ वेब जाल में, ऑफ पुअर्टी गरीबी के, जो गरीबी के जाल में फंसा है, यानी एक ऐसे परिवार का जो गरीबी के जाल में फंसा है। यानी मुझे दो संसार दिखाई देते हैं ना, तो पहला संसार तो वो एक ऐसे परिवार का है जो गरीबी के जाल में फंसा पड़ा है, बर्डनड और दबा हुआ है by the stigma of caste, जाति के स्टिग्मा कलंक से, in which they are born, जिसमें, जिसमें उसने जन्म लिया है। तो अपने जन्म की जाति के कलंक से वो दबा पड़ा है। फिर से कि लिसनिंग टू देम, उनकी बातों को सुनकर, I see two distinct worlds, मुझे दो अलग अलग संसार दिखाई देते हैं। वन ऑफ द फैमिली, पहला संसार तो उस परिवार का है, या फिर पहला संसार जो मुझे दिखाई देता है वो उस परिवार का है, caught in a web of poverty, जो गरीबी के जाल में फंसा है। यहाँ तक क्लियर हो गया, छोटा कर लेते हैं। बर्डन और दबा है बाय द स्टिग्मा, कलंक से, ऑफ कास्ट जाति के, और जाति के कलंक से दबा है, in which they are born, जिसमें उसने जन्म लिया है, यानी अपनी जन्म की जाति के कलंक के नीचे दबा हुआ है। हो गया यहाँ तक। अब आगे यहाँ तक हो गया ना हमारा कि listening to them I see two distinct world, उनकी बातों को सुनकर मुझे दो अलग-अलग संसार दिखाई देते हैं। पहला संसार तो उस परिवार का है जो गरीबी के जाल में फंसा पड़ा है और अपनी जन्म की जाति के कलंक के नीचे दबा हुआ है। ठीक है, यानी चूड़ियों बनाने का परिवार है, यानी चूड़ियाँ बनाने वालों के परिवार में जन्म लिया है तो जीवन भर चूड़ियाँ ही बनाएंगे। वो दादी माँ ने कहा था ना कि ये इसकी भाग्य है, इसका नियति है। ठीक है, द अदर्स, और जो दूसरा संसार है अविशियस सर्कल, वो एक कुचक्र है। और जो दूसरा संसार मुझे दिखाई पड़ता है वो एक कुचक्र है ऑफ द साहूकार, साहूकारों का, मिडल्समैन बिचौलियों का, द पुलिसमैन पुलिस वालों का, द कीपर्स ऑफ लॉ कि लॉ के कीपर्स यानी कानून लागू करने वालों का, द ब्यूरोक्रेट्स नौकरशाहों का, एंड पॉलिटिशियंस और राजनेताओं का। पूरा हो गया। और जो दूसरा संसार मुझे दिखाई देता है वो एक कुचक्र है साहूकारों का, बिचौलियों का, पुलिस वालों का, कानून लागू करने वालों का, नौकरशाहों का और राजनेताओं का। तो जो दूसरा संसार है वो साहूकारों, बिचौलियों, पुलिस वालों, कानून को लागू करने वालों और नौकरशाहों और पॉलिटिशियंस यानी राजनेताओं का विशेष सर्कल कुचक्र है। क्लियर हो गया यहाँ तक। यानी एक सर्कल तो बहुत ही ज़्यादा बेईमान है, कुचक्र है, दुनिया भर के लालची लोग उसमें भरे पड़े हैं, और दूसरा चक्र जिसमें बहुत ज़्यादा गरीबी है और जन्म के जाति के कलंक नीचे वो दबा पड़ा है। हो गया ना। टुगेदर, इन दोनों ने मिलकर, यानी इन दोनों संसारों ने मिलकर, दे हैव इम्पोज्ड, लाद दिया है द बैगेज, यानी एक ऐसा भार लाद दिया है ऑन द चाइल्ड, बच्चे के ऊपर। इन दोनों ने मिलकर बच्चे के ऊपर ऐसा भार लाद दिया है that he can not put down, जिसे वो उतार नहीं सकता। ठीक है, दो संसार दिखाई देते हैं और दोनों संसार को जिम्मेदार बता रही है वो, किसी एक की जिम्मेदारी नहीं है, दोनों की है। ठीक है, और दोनों ने मिलकर बच्चे के ऊपर ऐसा भार लाद दिया है जिसे वो पुट डाउन नहीं कर सकता, उतार नहीं सकता। बिफोर ही इज अवेयर, जानने से पहले, बिफोर इससे पहले कि ही इज अवेयर, वो समझ सके या वो जानकार हो या फिर वो एहसास करे, यानी एहसास होने से पहले ही ही एक्सेप्ट, वो स्वीकार लेता है इट, इसे एज नेचुरली, उसी तरह एज हिज फादर, जैसे उसके पिता ने स्वीकारा था। तो एहसास होने से पहले ही वह उसे उतने ही आराम से स्वीकार लेता है जैसे उसके पिता ने स्वीकारा था, यानी नेचुरली मतलब स्वाभाविक रूप से। ठीक है, तो ऐसे कह सकते हैं कि बिफोर ही इज़ अवेयर, तो जानकार होने से पहले, एहसास होने से पहले ही एक्सेप्ट इट एज नेचुरली, वो उसे इतने ही स्वाभाविक रूप से अपना लेता है एज हिज फादर, जितने स्वाभाविक रूप से उसके पिता ने अपनाया था। ठीक है, तो वो आप सीधा सीधा कह सकते हैं कि एहसास होने से पहले ही वो अपने पिता की ही तरह इसे अपना लेता है। ठीक है, टू डू एनीथिंग एल्स, कुछ और करने के अलावा, वुड मीन टू डेयर, यानी टू डू एनीथिंग कुछ और करने का, एल्स यानी कोई दूसरा काम करने का अर्थ है, वुड मीन अर्थ है टू डेयर साहस करना, यानी कुछ हटकर या कुछ अलग करने का अर्थ होगा कि चुनौती देना, ठीक है, साहस करना, डेयर मतलब चुनौती देना, यानी उनके खून में ही नहीं है वो चीज़, वो दूसरा कोई काम कर ही नहीं सकते। तो दूसरा काम करने का अर्थ है कि चुनौती देना। तो डू एनीथिंग कोई दूसरा काम करना, वुड मीन टू डेयर यानी कोई दूसरे काम करने का अर्थ है चुनौती देना। एंड डेयरिंग और चुनौती देना is not a part of his growing up, उसके पालन का भाग नहीं है, यानी उसकी परवरिश का अंग चुनौती देना नहीं है। हम लोग चुनौती देते हैं, हम लोग कहते हैं कैसे नहीं होगा, चलो करेंगे, दूसरा काम करेंगे, तीसरा काम करेंगे, आज मैथ की ये सवाल नहीं आ रही, आज ज़रूर लगा के रहेंगे, चाहे जो हो जाए, पूरी रात जागना पड़े लेकिन लगा के रहेंगे। लेकिन ये लोग चुनौती नहीं देते क्योंकि बचपन से ही इनको चूड़ी जोड़ने का काम है, तो क्यों चुनौती दें, वो जानते हैं कि बस यही करना है। तो बच्चे लगे हैं, अब बचपन से आप एक ही काम करते चले जाओ तो दूसरा काम आप कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपकी जो मानसिकता है वो सीमित हो गई, आपकी चेतना शून्य हो गई, ठीक है। तो वही चीज़ फिर से आराम से, चैप्टर से भटक गया था, sorry. To do anything else कोई दूसरा काम करना, वुड मीन का अर्थ है टू डेयर चुनौती देना, कोई दूसरे काम करने का अर्थ होगा चुनौती देना। एंड डेयरिंग और चुनौती दोना देना is not part of his growing up, उसकी परवरिश का अंग नहीं है, ठीक है। व्हेन आई सेंस, जब मैं देखती हूँ अ फ्लैश एक चमक को, ऑफ इट इसकी यानी चुनौती की, इन मुकेश मुकेश में, आई एम चीयर्ड मैं प्रसन्न हो जाती हूँ। यानी मुकेश कहता है ना कि मैं गाड़ी चलाना सीखूंगा, तो ये चुनौती देना हुआ क्योंकि सब लोग चूड़ियाँ जोड़ने में व्यस्त हैं, लेकिन ये एक ऐसा बच्चा है जो कह रहा है कि मैं गाड़ी चलाना सीखूंगा, ठीक है, यानी मैं गाड़ी चलाना से चाहता हूँ। ये देख रहे हैं, एक चुनौती है। तो when I sense a flash, मैं एक चमक देखती हूँ, I sense जब मैं एक चमक देखती हूँ, ऑफ इट चुनौती की, तो जब मैं इसकी एक चमक देखती हूँ इन मुकेश मुकेश में, आई एम चीयर्ड तो मैं प्रसन्न हो जाती हूँ। तो जब मैं मुकेश में इसकी एक चमक देखती हूँ या इसकी एक झलक देखती हूँ तो मैं प्रसन्न हो जाती हूँ, ठीक है। I want to be a motor mechanic, I want मैं बनना चाहता हूँ, to be a motor mechanic एक मोटर मैकेनिक, मैं एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ। मोटर मैकेनिक वो लोग जो गाड़ियाँ बिगड़ जाए तो उसे ठीक करते हैं, ठीक है। ही रिपीट्स वो दोहराता है, तो वो दोहरा कर कहता है यानी फिर से कहता है कि मैं एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ। He will go to garage, वो गैरेज जाएगा। गैरेज वो स्थान जहाँ पर गाड़ियाँ बिगड़ने के बाद बनने जाती हैं, फिल्मों में देखा होगा आपने। तो he will go to garage, वो गैरेज जाएगा, एंड लर्न और सीखेगा, वो गैरेज जाएगा और गाड़ियाँ बनाना सीखेगा। बट लेकिन the garage is long away, long way मतलब बहुत दूर है, फ्रॉम his home उसके घर से, लेकिन गैरेज तो उसके घर से बहुत दूर है। I will walk, मैं पैदल जाऊंगा। ही इंसिस्ट, वो जोर देकर कहता है, यानी वो जोर देकर कहता है कि मैं पैदल जाऊंगा, ठीक है।
जोर देकर कहने का मतलब है कि अपनी बात को ऊपर रखने की कोशिश करता है कि भाई मैं जाऊंगा, चाहे जो हो जाए मैं जाऊंगा, ठीक है। Do you also dream of flying a plane, do you also dream, क्या तुम सपना देखते हो ऑफ फ्लाइंग अ प्लेन, एक प्लेन उड़ाने का? तो क्या तुम एक हवाई जहाज़ उड़ाने का भी सपना देखते हो? ही इज सडनली साइलेंट, अचानक वो साइलेंट हो जाता है, अचानक वो चुप हो जाता है। नो, नहीं, ही सेज, वो कहता है, वो कहता है कि नहीं, मुझे बस, मैं गाड़ियों में ही खुश हूँ। स्टारिंग एट द ग्राउंड, ज़मीन पर देखते हुए, तो ज़मीन को स्टार करते हुए, ज़मीन को घूरते हुए, ही सेज, वो कहता है नो, नहीं। इन हिज स्मॉल मर्मर, उसकी स्मॉल छोटी मर्मर बुदबुदाहट में, उसकी छोटी सी बुदबुदाहट में, देयर इज़ एन एम्बेरसमेंट, एक शर्मिंदगी का भाव है। उसकी छोटी बुदबुदाहट में, यानी जब वो धीरे से कहता है नहीं, तो कहते हैं कि इन हिज स्मॉल मर्मर, उसकी छोटी बुदबुदाहट में, देयर इज़ एन एम्बेरसमेंट, एक शर्मिंदगी का भाव है, that has not yet turned, जो अभी तक नहीं बदला है, इनटू रिग्रेट, जो अभी तक पश्चाताप में नहीं बदला है। यानी बात यहाँ पे सीधी सीधी कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, ठीक है, वो बात है यहाँ पे। तो कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, अपना काम करते रहना बस। इन हिज स्मॉल मर्मर, उसकी छोटी बुदबुदाहट में, देयर इज़ एन एम्बेरसमेंट, एक पश्चात, ओ सॉरी, एक शर्मिंदगी का भाव है, that has not yet turned into regret, जो अभी तक पश्चाताप में नहीं बदला है। ही इज़ कंटेंट, वो संतुष्ट है, टू ड्रीम, सपना देखकर, ऑफ कार्स, गाड़ियों का, वो गाड़ियों का सपना देखकर संतुष्ट है। He is content to dream of cars, content मतलब संतुष्ट होना, तो वो संतुष्ट है टू ड्रीम ऑफ कार्स, गाड़ियों का सपना देखकर, कारों का सपना देखकर, ठीक है। तो वो कारों का सपना देखकर संतुष्ट है, दैट ही सीज, जो वो देखता है, हर्टलिंग डाउन, तेजी से दौड़ते हुए, द स्ट्रीट, गलियों में, ऑफ his टाउन, उसके कस्बे की, जिन्हें वो अपने कस्बे की गलियों में तेजी से दौड़ते हुए सी देखता है। तो वो कारों का सपना देखकर ही संतुष्ट है जिन्हें वो अपनी ग-, अपने कस्बे की गलियों में तेजी से दौड़ते हुए देखता है, ठीक है। तो आप सीधा सीधा इतना कह सकते हैं कि वह उन कारों के सपने देखने से ही संतुष्ट है जिन्हें वो अपने कस्बे की गलियों में तेजी से दौड़ते हुए देखता है। फ्यू एयरप्लेन्स मतलब बहुत ही कम एयरप्लेन्स, बहुत ही कम हवाई जहाज़, यानी मुश्किल से ही कोई हवाई जहाज़ फ्लाई ओवर उड़ता है फिरोजाबाद, फिरोजाबाद के ऊपर से। तो मुश्किल से ही को भी, यानी मुश्किल से ही कोई हवाई जहाज़ या वायुयान जो कहना चाहें, तो मुश्किल से ही कोई वायुयान फिरोजाबाद के ऊपर से उड़ता है, यानी फिरोजाबाद के ऊपर से बहुत कम हवाई जहाज़ उड़ते हैं। तो बस यहीं पर समाप्त होता है। और इस चैप्टर को सीख देख कर पढ़ कर एक चीज़ आप ज़रूर सीख लीजिए कि कुछ भी हो जाए, हार मत मानना अपने जीवन में, यानी अब ट्वेल्थ में आ गए हो, अब आगे बहुत सारे चैलेंजेस आपके लिए तैयार खड़े हैं। ट्वेल्थ के बाद तो और ज़्यादा चैलेंजेस हैं। हार मत मानना और अपने पूरे जीवन में अपने माता पिता से ज़्यादा, मतलब सबसे ज़्यादा सम्मान करना है किसी का ना, तो अपने माँ बाप का करना, ठीक है। क्योंकि ये देख रहे हो ना कैसे कैसे लोग हैं दुनिया में, कितनी गरीबी से गुजर रहे हैं। तो संघर्ष सबके जीवन में है और आपके पिता ने भी आपको पालने में किसी से कम संघर्ष नहीं किया। एहसास होगा आपको, लेकिन जब आप खुद कमाने लगोगे तब। बस दुनिया में एक ही काम करना है, अपने माँ बाप का सम्मान करो और अपने आप आगे बढ़ते चले जाओगे, ठीक है। तो चलिए, उम्मीद करते हैं आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो अपने मित्रों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। एक नए चैप्टर के साथ मैं आपसे फिर से मिलूंगा एक नए वीडियो लेक्चर में।